Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक से रिवीजन। और आज का पहला topic that is the topic number 11, taxation of political parties. Political parties आप अच्छे से जानते हो, बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, सपा, बसपा, ये जितनी भी है पॉलिटिकल पार्टीज होती है। पॉलिटिकल पार्टीज की इनकम है वो एग्जेम्प्ट होती है। देखो सैलरी हेड की इनकम पॉलिटिकल पार्टी की हो नहीं सकती, बिकॉज ऐसा तो हो नहीं सकता पॉलिटिकल पार्टी कहीं पे जॉब कर रही है। पॉलिटिकल पार्टी के हाउस प्रॉपर्टी हेड की इनकम हो सकती है, बिजनेस की हो सकती है, कैपिटल गेन की हो सकती है, अदर सोर्सेज की हो सकती है। एक बात बता दूं, पॉलिटिकल पार्टी की ऑल इनकम है वो एग्जेम्प्ट है एक्सेप्ट पीजीबीपी का income. If there is a PGBP का इनकम तो पीजीबीपी का इनकम टैक्सेबल हो जाएगा। पीजीबीपी को छोड़ के बाकी कोई भी इनकम जो है पॉलिटिकल पार्टी की वो आपकी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। इसका मतलब हाउस प्रॉपर्टी की income, capital gain, other sources की इनकम है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी। लेकिन एक चीज समझना, पॉलिटिकल पार्टी की इनकम एग्जेम्प्ट तभी होती है जब पॉलिटिकल पार्टी को चार कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ती है। पहली कंडीशन यह है, पॉलिटिकल पार्टी को अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना पड़ेगा। दूसरी कंडीशन यह है, उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स की क्या करनी पड़ेगी, ऑडिट करानी पड़ेगी। तीसरी कंडीशन यह है कि पॉलिटिकल पार्टी को अगर कोई भी डोनेशन मिला है, वो डोनेशन अगर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा मिला है किसी भी पर्सन से, तो उस पर्सन का रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। अगर पॉलिटिकल पार्टी को किसी भी पर्सन से ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा का डोनेशन मिला है तो उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। मींस उससे रिलेटेड उसका नाम, नंबर, पेन नंबर वगैरह वो सब डिटेल, एड्रेस वगैरह उसका होना चाहिए, रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है कि पॉलिटिकल पार्टी को अगर इलेक्टोरल बॉन्ड से डोनेशन मिला है तो उस पर्टिकुलर केस में उसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करेंगे तो भी चल जाएगा। तीसरा, उसके बाद में फोर्थ कंडीशन ये होती है कि अगर पॉलिटिकल पार्टी को कोई भी 2000 से ज्यादा का डोनेशन मिलता है तो that should be received only by the account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account और any other electronic mode as may be prescribed. In mode से ही 2000 से ज्यादा का पॉलिटिकल पार्टी डोनेशन ले सकती है। तो अब एक बात समझना, अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो ही पॉलिटिकल पार्टी की इनकम एग्जेम्प्ट होगी। कौन कौन सी कंडीशन? पहली, बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना पड़ेगा। दूसरी कंडीशन, उसका ऑडिट कराना पड़ेगा। तीसरी कंडीशन ये होती है कि पॉलिटिकल पार्टी को 20,000 से ज्यादा का डोनेशन मिला है तो वो ओनली जो है वो जो भी मिला है उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। बट एक एक्सेप्शन है, इलेक्टोरल बॉन्ड से मिला तो रिकॉर्ड मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। एंड लास्ट कंडीशन ये है कि 2000 से ज्यादा का अगर डोनेशन मिलता है पॉलिटिकल पार्टी को तो उसमें वो donation only account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account और any other electronic mode as may be prescribe या फिर इलेक्टोरल बॉन्ड से ही मिल सकता है। उसके अलावा किसी और जो मोड है उससे डोनेशन नहीं ले सकती, अगर लेते हैं तो फिर वो टैक्सेबल हो जाएगा। अब यहां पे क्वेश्चन ये आता है कि सर एक बात बताइए, अगर इसमें से कोई भी कंडीशन का वायलेशन हो गया तो उस पर्टिकुलर पार्ट में ऑब्वियसली पॉलिटिकल पार्टी को थर्टीन ए का जो एग्जेम्पशन मिलता है वो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। लेकिन एक डाउट ये आता है कि जैसे फॉर एन एग्जाम्पल एक पॉलिटिकल पार्टी को फोर्टी थाउजेंड रुपीज का डोनेशन मिला और उसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किया है, तो क्या वो फोर्टी थाउजेंड का ओनली टैक्सेबल होगा या फिर पॉलिटिकल पार्टी का ऑल इनकम टैक्सेबल हो जाएगी? एक बात बता दूं, यहां पे दो कॉन्ट्राडिक्टरी व्यूज आए हैं।
एक व्यू ये बोलता है कि नहीं पॉलिटिकल पार्टी की ऑल इनकम टैक्सेबल हो जाएगी, बट दूसरा व्यू ये बोलता है कि नहीं नहीं, जहां पे वायलेशन हुआ है ओनली वायलेशन वाला पार्ट है वही टैक्सेबल होगा, बाकी टैक्सेबल नहीं होगा। एग्जाम में आपको क्या करना है, एग्जाम में आप दोनों ऑल्टरनेटिव व्यू लिख के आ सकते हो, बिकॉज आईसीएआई ने भी ऐसा ही किया है करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, पॉलिटिकल पार्टी को अगर एग्जेम्पशन चाहिए ना तो उसको अपना रिटर्न टाइम पे फाइल करना पड़ेगा। जो भी रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट रहेगी वो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पॉलिटिकल पार्टी को अपना रिटर्न है वो फाइल करना रहेगा। अब एक और चीज समझना, आप अगर पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देते हो ना तो आपको डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 80 जीजीबी और GGC. Means Indian company donation देती है तो अंडर सेक्शन 80 जीजीबी 100% डिडक्शन मिल जाता है, और अदर कोई पर्सन डोनेशन देता है किसी पॉलिटिकल पार्टी को या इलेक्टोरल Trust को तो उस पर 100% डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 80 जीजीसी। बट जीजीबी जीजीसी में एक कंडीशन है कि डोनेशन आपको कैश में नहीं देना है, donation has to be made by any mode other than cash. उसके बाद में एक नेक्स्ट टॉपिक आता है that is the electoral trust. अब ये इलेक्टोरल Trust क्या करता है कि आप लोगों से डोनेशन कलेक्ट करता है और उसके बाद वही डोनेशन पॉलिटिकल पार्टी को दे देता है। तो यहां पे इलेक्टोरल Trust के लिए एक सेक्शन होती है सेक्शन 13 बी करके, और 13 बी ये बोलती है कि इलेक्टोरल Trust को इस साल में जितना भी कंट्रीब्यूशन मिला है वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन में डोनेशन, यहां पे सिर्फ डोनेशन की बात हो रही है, इलेक्टोरल Trust को इस साल में जितना भी वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन या डोनेशन मिला है इस साल में जितना मिला और लास्ट ईयर्स का जितना भी एक्यूमुलेटेड है उस दोनों की टोटल का 95% और मोर अगर इसने इस बार पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेट कर दिया तो इस बार इलेक्टोरल Trust को जो डोनेशन मिला है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। मेरे वर्ड पे ध्यान देना, अगर कोई इलेक्टोरल Trust है उसको इस साल में जो डोनेशन मिलता है तो इस साल का डोनेशन और जो भी एक्यूमुलेटेड लास्ट ईयर से आ रहा है उसकी टोटल का 95% और मोर है वो एटलीस्ट इसको पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट करना पड़ेगा इस साल में। तो जो भी इनको इस साल में वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन मिला है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन 13 बी में। अब एक और चीज समझना, यहां पे आप अगर पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दो या इलेक्टोरल Trust को डोनेशन दो आपको डिडक्शन 80 जीजीबी या जीजीसी में मिलता है, जैसे ही मिलता रहेगा, तो आपके लिए न्यूट्रल है। Either you should make the donation to the political party या इलेक्टोरल Trust, आपको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब यहां एक और चीज समझना, इलेक्टोरल Trust को सिर्फ डोनेशन मिलेगा वही एग्जेम्प्ट है। इलेक्टोरल Trust की जो बाकी इनकम होती है, जैसे उन्होंने बैंक में एफडी कराया और एफडी पे इंटरेस्ट आया वो टैक्सेबल होगा, आंसर इज यस, वो वाला टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, इलेक्टोरल Trust है ना, वो इलेक्टोरल Trust किससे डोनेशन ले सकता है पता है? इलेक्टोरल Trust सिर्फ अगर किसी इंडिविजुअल से ले रहा है तो वो सिर्फ इंडियन सिटीजन से ही ले सकता है, या किसी इंडियन कंपनी से ले सकता है, या कोई इंडिया की रेजिडेंट पार्टनरशिप FIRM है, एचयूएफ है, AOP, बीओआई है, उनसे ही ले सकता है। मतलब इलेक्टोरल Trust है वो डोनेशन किससे नहीं ले सकता? तो एक तो कोई भी अगर नॉन इंडियन सिटीजन है उससे डोनेशन नहीं ले सकता, कोई फॉरेन की एंटिटी है उससे डोनेशन नहीं ले सकता, किसी दूसरे अदर इलेक्टोरल Trust से डोनेशन नहीं ले सकता, किसी गवर्नमेंट कंपनी से डोनेशन नहीं ले सकता, या किसी भी फॉरेन सोर्स से इलेक्टोरल Trust है वो डोनेशन नहीं ले सकता। अब एक और चीज समझना, इलेक्टोरल Trust जो भी डोनेशन लेगा ना वो सिर्फ एंड सिर्फ अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट है, any mode of electronic clearing system है उससे ही ले सकता है, उसके अलावा किसी और मोड से इलेक्टोरल Trust डोनेशन नहीं ले सकता।
अब इलेक्टोरल Trust है ना, वो टोटल डोनेशन जितना उनको मिलता है उसमें से मैक्सिमम 5% तक का डोनेशन है वो अपने मेंटेनेंस के लिए वो खर्च कर सकते हैं, मींस मैनेजमेंट के लिए। इलेक्टोरल Trust है उसको ऑब्वियसली चलाने का खर्चा होता होगा, उसके मैनेजिंग द अफेयर्स के लिए खर्चा होगा, तो मैनेजमेंट के लिए वो maximum 5% of the total donation है उतना ही स्पेंड कर सकते हैं। और उसमें भी लिमिट है, अमाउंट वाइज देखेंगे तो फर्स्ट ईयर में 5 लाख तक कर सकते हैं और उसके सबसिक्वेंट ईयर में मैक्सिमम 3 लाख तक का खर्चा है उसके मैनेजमेंट में खर्च कर सकते हैं। अब एक और चीज समझना, जो भी कंट्रीब्यूशन उसको मिलेगा ना इलेक्टोरल Trust को, वो अपने मेंबर या कंट्रीब्यूटर के डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बेनिफिट के लिए उस पैसे को यूज नहीं कर सकते। और इलेक्टोरल Trust को क्या करना पड़ेगा, अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो ऑडिट करानी पड़ेगी और ऑडिट रिपोर्ट है वो रिटर्न की ड्यू डेट के साथ साथ में वहां पे ऑडिट रिपोर्ट भी सबमिट करनी पड़ेगी। This is one topic electoral trust. Now next topic पे चलते हैं, that is taxation of partnership firm and LLP. अब एक बात समझना, पार्टनरशिप FIRM एंड एलएलपी जो है उसकी टैक्स रेट क्या रहती है, तो पार्टनरशिप FIRM एंड एलएलपी की टैक्स रेट रहती है वो 30% रहती है। क्या पार्टनरशिप FIRM एलएलपी को सरचार्ज लगता है? Answer is yes. Surcharge तब लगेगा जब टोटल इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है, सरचार्ज लगेगा एट द रेट 12% और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा वो 4% की रेट से लगेगा। लेकिन सर एक बात बताइए, यहां पे कोई स्लैब रेट नहीं है? आंसर इज नो, यहां पे कोई भी स्लैब रेट नहीं है, यहां पे आपकी फ्लैट टैक्स रेट से टैक्स लगेगा 30% plus 12% surcharge if net taxable income is more than 1 crore and health and education cess है वो आपको 4% की रेट से लगेगा। अब क्वेश्चन ये आता है सर स्पेशल रेट्स की इनकम का क्या होगा, तो special rates income are taxable at special rates only. LTCG 112 it will be taxable at the rate 10% in excess of 1 lakh. STCG 111 it will be taxable at the rate 15%. LTCG है तो वो 20% की रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहां पार्टनरशिप FIRM और एलएलपी दोनों के केस में टैक्स ट्रीटमेंट सेम है, लेकिन एक फर्क है। आपको पता है पीजीबीपी में मैंने आपको जो सेक्शन पर बताई थी 44 एडी और एडीए, वो 8% 6% वाला एंड प्रोफेशनल के केस में 50% वाला सेक्शन, वो दोनों सेक्शन है ना वो पार्टनरशिप FIRM ले सकती है लेकिन एलएलपी नहीं ले सकती। वो दोनों सेक्शन पार्टनरशिप FIRM ले सकती है बट एलएलपी है वो एलएलपी वो दोनों सेक्शन है वो नहीं ले सकती है। अब एक और चीज समझना, पार्टनरशिप FIRM जो होती है ना वो जितना भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट पार्टनर को देती है, जितना रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट पार्टनर को दिया, जितना रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट पार्टनर को दिया, उतना रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट जो है अगर पार्टनरशिप FIRM को अलाउ होता है तो उतना का उतना पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल होगा। तो बड़ा सिंपल है कि पार्टनरशिप FIRM एलएलपी जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट पार्टनर को देती है, जितना अलाउ होता है उतना पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल होगा और जितना डिसअलाउड हो जाता है वो शेयर इन प्रॉफिट माना जाएगा और शेयर इन प्रॉफिट पार्टनर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाता है अंडर सेक्शन 10(2A के सेक्शन के अकॉर्डिंगली वो क्या हो जाता है, एग्जेम्प्ट हो जाता है। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सर एक बात बताओ, पार्टनरशिप FIRM को लॉस हो गया तो वो लॉस कैरी फॉरवर्ड कौन करेगा, क्या पार्टनर करेंगे या पार्टनरशिप FIRM करेगी? Right answer is partnership firm ही करेगी। लॉसेस है वो पार्टनर में नहीं बांटे जाते, पार्टनरशिप FIRM है वही उसको कैरी फॉरवर्ड करती है और प्रॉफिट होता है तो भी उस पर टैक्स जो है वो पार्टनरशिप FIRM ही भरती है। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर एक बात बताइए, पार्टनरशिप FIRM ने पार्टनर को जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दिया वो कितना अलाउ होता है और कितना डिसअलाउड होता है? तो अलाउ कितना होगा उसके लिए एक सेक्शन हुआ करती है 40 clause number B and 40 clause number B की टोटल 5 कंडीशन है। सबसे पहली कंडीशन यह है कि भैया रेम्यूनरेशन आपको तभी अलाउ होगा जब वो वर्किंग पार्टनर को दिया जा रहा है।
अगर स्लीपिंग पार्टनर को रेम्यूनरेशन दिया जा रहा है तो अलाउ नहीं होगा। Remuneration is allowed only if it is paid to the working partner. और एक और चीज बता दूं, वर्किंग पार्टनर सिर्फ एक इंडिविजुअली हो सकता है, मींस कोई भी कंपनी पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर बन सकती है, but company can not be a working partner. Working partner always individually होगा और रेम्यूनरेशन सिर्फ वर्किंग पार्टनर को दिया जा रहा है तो अलाउ है। अगर स्लीपिंग पार्टनर को दिया जा रहा है रेम्यूनरेशन तो अलाउ नहीं होगा, लेकिन इंटरेस्ट अगर वर्किंग पार्टनर को दिया या स्लीपिंग पार्टनर को दिया अलाउ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक और चीज समझना, रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट तभी अलाउ होगा जब वो पार्टनरशिप डीड से ऑथोराइज होना चाहिए। पार्टनरशिप डीड से ऑथोराइज होना चाहिए मींस पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ होना चाहिए। पार्टनरशिप डीड में या तो अमाउंट लिखा हुआ है, क्वांटम लिखा हुआ है, रेट लिखा हुआ है, या फिर उसमें मैनर लिखा हुआ है। बहुत बार क्या होता है, पार्टनरशिप डीड में ऐसा लिख लेते हैं कि रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट हम उतना देंगे जितना कि इनकम टैक्स अलाउ करता है। तो क्या ऐसा लिखा हुआ है चलेगा? आंसर इज यस, ये चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी कंडीशन ये बोलती है कि रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ तो होता है लेकिन वो प्रोस्पेक्टिवली अलाउ होगा, कभी भी रेट्रोस्पेक्टिवली अलाउ नहीं होगा। रेट्रोस्पेक्टिवली का मतलब क्या हुआ, जैसे I can take example, आप और मैं दोनों पार्टनर है और हमारे डीड में रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट के बारे में बिल्कुल कोई भी जिक्र किया हुआ नहीं है। आज हम क्या करते हैं, डीड को अमेंड कर लेते हैं और उसमें बोलते हैं कि रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ होना चाहिए फ्रॉम द फर्स्ट अप्रैल, और फर्स्ट अप्रैल से अपन रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट प्रोवाइड कर लेते हैं। क्या ये सही है? आंसर इज गलत है, ऐसा नहीं हो सकता करके, ठीक है। आज अगर हम डीड को अमेंड कर रहे हैं तो आज से जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगे वो अलाउ हो जाएगा पार्टनरशिप FIRM को, हम जो रेट्रोस्पेक्टिवली प्रोवाइड कर रहे हैं वो अलाउ नहीं होगा। एक और चीज समझना, इंटरेस्ट जो पार्टनर कैपिटल पे देते हैं या पार्टनर लोन पे देते हैं, तो पार्टनर के लोन पे या पार्टनर के कैपिटल पे जो इंटरेस्ट देते हैं ना, वो मैक्सिमम 12% तक इंटरेस्ट अलाउ होगा, उससे ज्यादा नहीं। और वो 12% भी सिंपल इंटरेस्ट की रेट से मैक्सिमम 12% तक इंटरेस्ट अलाउ होता है। तो मैक्सिमम 12% तक इंटरेस्ट है वो अलाउ होगा। रेम्यूनरेशन कितना अलाउ होगा? तो रेम्यूनरेशन अलाउ होगा on the basis of the book profit. सबसे पहले आपको बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा। लेकिन आप मुझे बोलोगे बुक प्रॉफिट किसको बोलते हैं, तो बुक प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? आप बड़ा सिंपल सा चीज है, एक बात समझना, पार्टनरशिप FIRM का पूरा पीएनएल बना दीजिए, पीजीबीपी के ऑल प्रोविजन फॉलो कर दीजिए, और जो पीजीबीपी का इनकम आता है just before remuneration, remuneration less करने से पहले जितना भी पीजीबीपी का इनकम आता है that is called your book profit. और बुक प्रॉफिट का एक काम करिए, बुक प्रॉफिट का फर्स्ट थ्री लाख तक का बुक प्रॉफिट है ना, उसका 90% ऑफ द बुक प्रॉफिट और one lakh fifty thousand whichever is higher, और बैलेंस बुक प्रॉफिट पे आपका 60% ऑफ द बुक प्रॉफिट, ये जितना भी अमाउंट आएगा that will be the maximum allowable remuneration. क्या बोला मैंने? बुक प्रॉफिट निकालिए। बुक प्रॉफिट का मतलब होता है पीजीबीपी का income just before the remuneration. Remuneration less करने से पहले जो भी पीजीबीपी का इनकम रहेगा, अगर रेम्यूनरेशन ऑलरेडी लेस कर चुके हो तो वापस से आप उसको ऐड कर दीजिए। तो पीजीबीपी का इनकम जस्ट बिफोर रेम्यूनरेशन उसको बोलेंगे बुक प्रॉफिट। बुक प्रॉफिट में जो भी आपका अप टू थ्री लाख तक का बुक प्रॉफिट है उस पर आप एक काम करिए, book profit multiply by 90% और 1,50,000 whichever is higher and balance book profit का आप 60% ले लीजिए और जो भी टोटल आएगा that total is called your maximum allowable remuneration. Maximum आपको इतना रेम्यूनरेशन अलाउ होगा करके, ठीक है। अब एक बात समझना, रेम्यूनरेशन अगर एक्चुअल में दिया है वो कम दिया है करके, ठीक है, तो वो पूरा अलाउ हो जाएगा, बट अगर रेम्यूनरेशन दिया है वो ज्यादा दिया है जो इस लिमिट से ज्यादा है तो ज्यादा वाला रेम्यूनरेशन डिसअलाउड हो जाएगा। अब एक और चीज समझना यहाँ पे सर, क्वेश्चन ये आता है कि बुक प्रॉफिट की जगह अगर बुक लॉस होता है तो क्या कुछ रेम्यूनरेशन अलाउ होगा? आंसर इज यस, तो भी आपको 1,50,000 का रेम्यूनरेशन अलाउ हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे क्या बोला हुआ है कि book profit multiply by 90%, तो बुक प्रॉफिट की जगह लॉस है तो लॉस मल्टीप्लाई बाय 90% और 1,50,000 व्हिचएवर इज हायर, तो ऑब्वियसली हायर 1,50,000 रहेगा तो 1,50,000 तक का रेम्यूनरेशन अलाउ हो जाएगा। एक और चीज समझना, मैंने आपको क्या बोला, बुक प्रॉफिट के लिए पीजीबीपी का income but just before remuneration. आप जस्ट बिफोर रेम्यूनरेशन, क्वेश्चन ये आता है कि सर एक बात बताइए, आप क्या बोल रहे हो कि नेट प्रॉफिट अंडर पीजीबीपी ले लीजिए, लेकिन एक चीज समझना, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन तो लेस होगा ही होगा, सीधी सी बात है, बिकॉज करंट ईयर का अगर आप पीजीबीपी का इनकम निकालेंगे तो करंट ईयर का डेप्रिसिएशन तो लेस होगा ही होगा। लेकिन आपको एक चीज यहां ध्यान देनी है कि आपका जो भी अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है ना पुराना, वो भी लेस करना है। बुक प्रॉफिट निकालने के लिए आपका जितना भी अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन भी लेस करना है। आप मुझे पूछेंगे ऐसा क्यों? क्योंकि है ना लॉ में ऐसा नहीं लिखा हुआ बुक प्रॉफिट का मतलब पीजीबीपी का income just before remuneration. Law में ऐसा लिखा हुआ है कि आप पीजीबीपी की इनकम निकालिए एज पर सेक्शन 28 से लेकर और 44 तक की सेक्शन फॉलो करिए। आप 28 से लेकर और 44 तक की सेक्शन फॉलो करिए। अब एक बात बताओ, 28 से लेकर जब आप 44 तक की सेक्शन फॉलो करते हैं तो इस पर्टिकुलर केस में तो मुझे एक बात बताइए, इसमें 32 2 भी तो आ गया, और अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कौन सी सेक्शन से गवर्न होता है? 32 2 से होता है, तो 32 2 से होता है, इसका मतलब अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन भी आपको लेस करना पड़ेगा। तो जो पुराना अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो भी लेस होगा while calculating the book profit. अब एक और चीज समझना, बड़ा एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट आता है, इस कॉन्सेप्ट पे आप ध्यान देना, इजीली आप समझ जाओगे। लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर मान लो मैंने क्या बोला, इंटरेस्ट कितना अलाउ होगा, मैक्सिमम 12% सिंपल इंटरेस्ट की रेट से। लेकिन एक चीज समझना, अगर जैसे ये इंडिविजुअल है, ये इंडिविजुअल इस पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर है इंडिविजुअल कैपेसिटी पे, इंडिविजुअल कैपेसिटी मतलब वो खुद के लिए ही पार्टनर है, और अगर खुद को इंटरेस्ट मिलता है, अगर मान लो उसको खुद को इंटरेस्ट मिलता है खुद की कैपेसिटी पे, तो मैक्सिमम 12% ही अलाउ होगा, मैक्सिमम 12% ही अलाउ होगा। लेकिन एक बात समझना, अगर ये इंडिविजुअल इस पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर जो है वो इंडिविजुअल कैपेसिटी पे है, बट इसको जो इंटरेस्ट मिल रहा है ना वो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे मिल रहा है, मींस इंटरेस्ट किसी और के लिए मिल रहा है, इसके खुद के लिए नहीं मिल रहा, किसी और से उसने पैसा लाया था और वो पैसा यहां पे दिया है, किसी और के लिए इंटरेस्ट मिल रहा है, तो उसमें बेटा 12% का लिमिट नहीं लगेगा। Even interest is more than 12% इसको अलाउ हो जाएगा, even interest is more than 12% इसको अलाउ हो जाएगा। मींस 40B का जो आपका 12% का लिमिट है वो 12% का लिमिट नहीं लगेगा। उसका दूसरा रिवर्स सिनेरियो, कि अगर जैसे कोई पार्टनर है, इंडिविजुअल है, वो किसी पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे है और अगर इंटरेस्ट भी रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे मिल रहा है तो तो 12% का लिमिट लगेगा। लेकिन अगर वो पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे और उसको इंटरेस्ट जो मिल रहा है ना वो इंडिविजुअल कैपेसिटी पे मिल रहा है, तो यहां पे बेटा आपका 12% का लिमिट नहीं लगेगा। Even it is more than 12% वो आपको अलाउ हो जाएगा, बट वो रीजनेबल होना चाहिए करके, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। एक बात बताओ, बड़ा सिंपल है, अगर कोई पार्टनर किसी पार्टनरशिप FIRM में इंडिविजुअल कैपेसिटी पे पार्टनर है, इंडिविजुअल कैपेसिटी पे इंटरेस्ट मिल रहा है तो तो 12% का लिमिट लगेगा। या रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे पार्टनर है, रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे इंटरेस्ट मिल रहा है तो तो 12% का लिमिट लगेगा करके, ठीक है। लेकिन अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे पार्टनर है, इंटरेस्ट रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे मिल रहा है, या रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे पार्टनर है, इंटरेस्ट इंडिविजुअल कैपेसिटी पे मिल रहा है, तो उसमें 12% का लिमिट नहीं लगेगा। Even interest is more than 12% वो आपको अलाउ हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, एक सेक्शन हुआ करती है सेक्शन 78। 78 ये बोलती है कि अगर कोई पार्टनरशिप FIRM है और पार्टनरशिप FIRM में किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है या कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है, किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है या कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है और उसके हिस्से के जो लॉसेज है वो पार्टनरशिप FIRM के पास है, तो बेटा जिस दिन वो उसकी डेथ हो गई या जिस दिन वो रिटायर हुआ उस दिन तक उसके हिस्से के जितने शेयर इन लॉस है, मींस उसका जो लॉस लॉस का शेयर है वो वाला लॉस ना तो पार्टनरशिप FIRM कैरी फॉरवर्ड कर पाएगी और ना ही पार्टनर कैरी फॉरवर्ड कर पाएगा। तो मैंने क्या बोला कि अगर कोई भी पार्टनर है, वो पार्टनर की डेथ हो जाती है या पार्टनर रिटायर हो जाता है और उसके हिस्से के जो लॉसेज है, देखो लॉसेज पुराने वाले हो सकते हैं, लेकिन इस साल में वो इन बिटवीन द ईयर अगर रिटायर हुआ तो इस साल का कोई प्रॉफिट है तो वो प्रॉफिट को आपको एडजस्ट करना पड़ेगा और प्रॉफिट को एडजस्ट करने के बाद आपको देखना है कि उस पर्टिकुलर पार्टनर के हिस्से के कितने लॉसेज है, वो लॉसेज को ना तो पार्टनरशिप FIRM कैरी फॉरवर्ड कर पाएगी और ना ही वो पार्टनर कैरी फॉरवर्ड कर पाएगा। इसका मतलब वो लॉसेस लैप्स हो जाएंगे। सर लॉसेस कौन से हेड के? किसी भी हेड के लॉस हो, भले वो हाउस प्रॉपर्टी हेड का लॉस है, कैपिटल गेन हेड का लॉस है, पीजीबीपी हेड का लॉस है, किसी भी हेड का लॉस है, कैपिटल गेन हेड का लॉस है, वो losses carry forward partnership firm as well as वो पार्टनर नहीं कर पाएगा। लेकिन एक बात समझना, डेथ के बाद अगर उसका लीगल हेयर है वो अगर पार्टनर बन जाता है तो उस पर्टिकुलर केसेस में जो लॉसेज है वो losses carry forward and set off किए जा सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अब एक और चीज समझना, एक सेक्शन हुआ करती है 184। 184 ये बोलती है कि पार्टनरशिप FIRM को पार्टनरशिप FIRM कब बोला जाएगा? जब तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली कंडीशन पार्टनरशिप डीड होना चाहिए, उसमें पीएसआर मेंशन होना चाहिए और जब भी पार्टनरशिप FIRM अपना पहला रिटर्न फाइल करेगी तो वो डीड का कॉपी उस रिटर्न के साथ में लगाना चाहिए। बट आजकल क्या होता है, आप पेपरलेस रिटर्न फाइल करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में जब ई रिटर्न फाइल करते हो तो डीड का कॉपी है वो साथ में लगता नहीं है। उसके बाद एक सेक्शन 185 होती है। 185 क्या बोलती है कि अगर 184 जो सेक्शन है उसका कोई वायलेशन हुआ या फिर सेक्शन 144 लग गई पार्टनरशिप FIRM पे, 144 का मतलब होता है बैड जजमेंट असेसमेंट हो रहा है पार्टनरशिप FIRM का, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है, पार्टनरशिप FIRM को कोई भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा। और जब पार्टनरशिप FIRM को कोई भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ नहीं हो रहा है तो पार्टनर के हाथ में वो टैक्सेबल भी नहीं होगा। सो पार्टनरशिप FIRM को कोई भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा और जब अलाउ नहीं हो रहा है तो पार्टनर के हाथ में कुछ भी टैक्सेबल भी नहीं होगा।
उसके बाद एक सेक्शन होती है 187। 187 का कहती है change in constitution of partnership firm. Change in constitution किसको बोलते हैं कि अगर किसी भी FIRM में कोई partner as a partner enter होता है या कोई पार्टनर जो है वो एग्जिट होता है, मींस रिटायर होता है, बट एटलीस्ट एक पुराना पार्टनर कंटिन्यू करता है, that is called change in constitution, या फिर ऑल पार्टनर कंटिन्यू कर रहे हैं लेकिन उनका पीएसआर चेंज हो जाता है, that is called change in constitution of partnership firm. अब एक बात समझना, एक कॉन्सेप्ट आता है succession of firm. Succession of firm का मतलब क्या होता है, जो चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है वो सक्सेशन है। जैसे I can take example कि अगर मान लो तुम्हारा एबीसी तीन पार्टनर थे, उसमें एबी बच गए, ये तो चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर एबी की जगह एबीडी हो गई, वो भी चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन एबीसी की जगह डीएफ हो गए, वो तुम्हारा सक्सेशन है। सक्सेशन और चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन में फर्क क्या होता है कि जब भी चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन होता है ना, तो उस साल में उस पार्टनरशिप FIRM का एक ही इनकम टैक्स का रिटर्न जाता है, लेकिन अगर वो सक्सेशन हुआ तो उस पर्टिकुलर केस में दो रिटर्न जाएंगे, एक तुम्हारे सक्सेशन से पहले वाला और एक सक्सेशन के बाद वाला। एक तो सक्सेशन के पहले वाला और एक तुम्हारा सक्सेशन के बाद वाला, मींस एक प्रीडिसेसर फाइल करेगी और एक तुम्हारी सक्सेसर FIRM है वो फाइल करेगी। अब एक और चीज समझना, 188 ए करके एक सेक्शन होती है, that is the joint and several liability of the partner. एक चीज ध्यान रखना, अगर कोई भी पर्सन किसी भी पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर था किसी भी ईयर में, तो उस ईयर से रिलेटेड कोई भी लायबिलिटी आती है उसके लिए वो partner jointly and severally liable रहेगा उस लायबिलिटी के लिए। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि मान लो मैं किसी पार्टनरशिप FIRM में पार्टनर था आज से फाइव ईयर्स अगो, और उस पर्टिकुलर ईयर में मैं पार्टनर रहा ओनली फॉर द टेन डेज। आज की डेट में अगर उस ईयर की कोई लायबिलिटी आती है then I am jointly and severally liable for the liability of that particular year. एक सेक्शन हुआ करती है 189। 189 ये बोलती है कि अगर कोई पार्टनरशिप FIRM डिसॉल्व हो जाती है तो डिसोल्यूशन के टाइम पे जितने भी पार्टनर अवेलेबल है, डिसोल्यूशन के टाइम पे जितने भी पार्टनर है, they all partner are jointly and severally liable for the liability of the partnership firm. Means उस दिन जितने भी पार्टनर है वो पार्टनर लाइबल हो जाएंगे liability of the partnership firm के जितनी लायबिलिटी रहेगी उसके लिए जॉइंटली एंड सेवरली जो डिसोल्यूशन के टाइम पे अवेलेबल है। I can take example, जैसे मान लो तीन पहले से पार्टनर थे, that is the Akbar, Amar Akbar and Anthony, और वो लास्ट के टेन ईयर से पार्टनर थे, मुझे इसी साल पार्टनर बनाया और जैसे ही मेरे को पार्टनर बनाया पार्टनरशिप FIRM डिसॉल्व हो गई। अब एक बात बताओ, जितनी भी उनकी लास्ट के टेन ईयर की लायबिलिटी है ना, उसके लिए मैं भी रेस्पॉन्सिबल हूं, मैं भी रेस्पॉन्सिबल हूं, क्योंकि जो लोग डिसोल्यूशन पे अवेलेबल होती है वो असेट्स के हकदार वो होते हैं, असेट्स उनको मिलती है, तो जितनी भी पार्टनरशिप FIRM की लायबिलिटी रहेगी, लायबिलिटी में आपका हिस्सा रहेगा। एक सेक्शन होती है 167 सी, ये क्या बोलती है कि लायबिलिटी जो पार्टनर की रहती है एलएलपी में वो लिमिटेड नहीं है, वो भी तुम्हारी अनलिमिटेड है, वो भी तुम्हारी अनलिमिटेड रहेगी for the purpose of income tax act. Income tax act के लिए वो अनलिमिटेड है। अब एक और चीज समझना, एक अनिल हार्डवेयर स्टोर 2010 हिमाचल प्रदेश का हाईकोर्ट का जजमेंट है। इस केस लो में क्या हुआ कि क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर अगर मान लो पार्टनरशिप डीड में कोई भी अमाउंट नहीं दे रखा बट मैनर दे रखा है कि जितना income tax, uh, uh, remuneration interest allow करेगा उतना हम दे देंगे, तो क्या मैनर दे रखा है ये चलेगा? आंसर इज यस, ये चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एक प्रमोद मित्तल का केस लॉ, इस केस लॉ में क्या हुआ कि एक पार्टनरशिप FIRM थी और पार्टनरशिप FIRM का डिसोल्यूशन हो गया, और पार्टनरशिप FIRM का जैसे ही डिसोल्यूशन हो गया उसके बाद में पार्टनरशिप FIRM का बिजनेस एक इंडिविजुअल पार्टनर ने as a proprietary business continue किया। तो क्वेश्चन ये आता है कि पार्टनरशिप FIRM के जितने भी लॉसेस थे क्या वो इंडिविजुअल प्रोप्राइटरी FIRM वाला, प्रोप्राइटरी बिजनेस वाला बंदा क्या वो पार्टनरशिप FIRM के लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर सकता है? आंसर इज नो, वैसा नहीं कर सकता। एक बात बताऊं ना, जिसके लॉस होते हैं ना, जो लॉस इंकर करता है वही पर्सन कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, कोई भी दूसरा पर्सन कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता। लेकिन उसके तीन चार एक्सेप्शन होते हैं। एक तो एक्सेप्शन आपका अमलगमेशन वाला, एक तुम्हारा डीमर्जर वाला और एक तुम्हारा सक्सेशन। सक्सेशन कौन सा वाला पता है? या तो तुम्हारा पार्टनरशिप जो है वो पार्टनरशिप FIRM कंपनी में बदल जाती है, या फिर प्रोप्राइटरी कंपनी में बदल जाती है, या फिर छोटी छोटी कंपनियां एलएलपी में बदल जाती है, जैसा कि मैंने कैपिटल गेन में सिखाया था। या फिर अगर मान लो सक्सेशन होता है by way of the inheritance. Succession by way of inheritance का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो किसी पर्सन की डेथ हो गई और उसके बेटे को एज इट इज बिजनेस मिल गया, तो उस केस में पापा का जो लॉस है वो बेटा कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, अदर केसेस में यहां पे कैरी फॉरवर्ड नहीं होते। तो इस पर्टिकुलर केस में दिल्ली हाईकोर्ट ने भी यही बोला कि पार्टनरशिप FIRM का बिजनेस था और पार्टनरशिप FIRM एक बार डिसॉल्व हो गई, डिसोल्यूशन के बाद में कोई पार्टनर है वो partner as a individual proprietor as a individual वो बिजनेस को कंटिन्यू करता है, partner is not eligible to carry forward the losses because here there is no succession by way of the inheritance. अगर succession by way of inheritance होता है तो उसमें जो सक्सेसर होता है वो लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। You got my point और not? Yes. So this is the completion of partnership firm. चलिए अपन एक काम करते हैं, सबसे पहले इससे पहले लेते हैं AOP बीओआई, और AOP बीओआई के बाद में हम लेंगे charitable and religious trust. AOP BOI, अब एक बात समझना, AOP बीओआई में जो सेक्शन होती है that is the section 40 BA करके, और 40 बीए क्या बोलती है कि AOP बीओआई अपने मेंबर को कोई भी इंटरेस्ट, सैलरी, कमीशन, बोनस कुछ भी देती है वो पूरा डिसअलाउड होगा, 100% डिसअलाउड होगा, 100% डिसअलाउड होगा। वहां पार्टनरशिप FIRM में सेक्शन 40 क्लॉज बी क्या था कि इंटरेस्ट रेम्यूनरेशन अलाउ होता था, लिमिट्स थी, लेकिन यहां पे बेटा अगर AOP बीओआई ने अपने मेंबर को कोई भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दिया ना, वो पूरा डिसअलाउड हो जाएगा, 100% डिसअलाउड। लेकिन यहां पे इंटरेस्ट डिसअलाउड करते टाइम आपको ध्यान रखना है नेट इंटरेस्ट डिसअलाउड होगा। नेट इंटरेस्ट डिसअलाउड होगा, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मान लो मेंबर ने अपने ड्रॉइंग पे इंटरेस्ट दिया है AOP बीओआई को और AOP बीओआई उसको कैपिटल पे इंटरेस्ट दे रही है, तो आपको क्या करना है, इंटरेस्ट को पहले नेट ऑफ करना है और नेट ऑफ करने के बाद में इंटरेस्ट है वो डिसअलाउड होगा। पहले आपको इंटरेस्ट को नेट ऑफ करना है और नेट ऑफ करने के बाद में आपका इंटरेस्ट है वो डिसअलाउड हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहां क्वेश्चन ये आता है कि सर AOP बीओआई है वो अपने इनकम पे कौन सी रेट से टैक्स पे करेगा।
अब आप समझोगे फर्स्ट टॉपिक में तो मैंने आपको सिखाया था स्लैब रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा, तो क्या सच में AOP बीओआई अपनी इनकम पे टैक्स है वो स्लैब रेट से पे करेगा? तो यहां पे समझने की कोशिश करना, एक सेक्शन होती है 167 बी और 167 बी ये बोलती है कि AOP बीओआई जो अपनी इनकम कमाता है, इनकम पहले नॉर्मली कैलकुलेट होती है जैसे बाकी लोगों के लिए कैलकुलेट होती है। पीजीबीपी के केस में पीजीबीपी की इनकम कैलकुलेट होगी, बाकी हेड की बाकी हेड की इनकम कैलकुलेट होगी। और क्वेश्चन यहां आता है कि AOP बीओआई के लिए टैक्स रेट क्या है, तो उसमें दो पार्ट। सबसे पहले आपको यह देखना है कि जितने भी मेंबर है वो मेंबर का शेयर क्या नोन है या अननोन है। शेयर का मतलब होता है कि उनका पीएसआर, जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, क्या वो नोन है या अननोन है। अगर मान लो यहां पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो नोन है, मींस ऑल द मेंबर जिनका पीएसआर नोन है, और बेटा उन मेंबर में कोई भी मेंबर ऐसा नहीं है जिसकी net taxable income means other income, net taxable other income basic exemption से ज्यादा है। मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। सबसे पहले सबका पीएसआर नोन है और उसके बाद में जो मेंबर है ना उनकी अदर इनकम, अदर इनकम का मतलब इस AOP बीओआई से जो शेयर मिल रहा है उसको छोड़ के जो बाकी वाली इनकम है वो बाकी वाली इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा नहीं है, means up to basic exemption है। And basic exemption is two lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand या सीनियर सिटीजन के लिए 3 लाख और सुपर सीनियर सिटीजन के लिए 5 लाख, उससे ज्यादा नहीं है, मींस अदर इनकम है वो इससे ज्यादा नहीं है। तो उस पर्टिकुलर केस में AOP बीओआई की जितनी भी इनकम रहेगी ना, that will be taxable as per the slab rate. Means AOP BOI पे स्लैब रेट लगेगा up to 2,50,000 there is no tax, 250 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%, वो स्लैब रेट से टैक्स लगेगा AOP बीओआई को। लेकिन एक बात समझना, अगर एक भी मेंबर ऐसा है जिसकी इनकम जो है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा हो गई, मींस एक या एक से ज्यादा मेंबर ऐसे है जिनकी अदर इनकम जो है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, तो उस पर्टिकुलर केस में AOP बीओआई पूरी इनकम पे टैक्स पे करेगा एमएमआर की रेट से। और एमएमआर का मतलब होता है मैक्सिमम मार्जिनल रेट, और मैक्सिमम मार्जिनल रेट इज 42.744%। इस रेट से AOP बीओआई टैक्स भरेगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो शेयर पता ही नहीं है, पीएसआर पता ही नहीं है, तो उस पर्टिकुलर केस में तो AOP बीओआई की जितनी भी इनकम है ना उस पर एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा, दैट इज 42.744%। अब एक और चीज समझना, यहां पे नोट नंबर 1 इंडिकेट कर रखा है, यहां पे नोट नंबर 2 इंडिकेट कर रखा है। नोट नंबर 1 की मैं बात करूं, नोट नंबर 1 ये बोलता है कि अगर मान लो शेयर आपको पता है और उसमें कुछ मेंबर ऐसे है जिसकी इनकम पे टैक्स जो लगना चाहिए ना वो एमएमआर से भी ज्यादा वाला है। आजकल ऐसे होते नहीं है करके, ठीक है, बट मान लो कोई मेंबर ऐसे है जिसका इनकम पे शेयर पे टैक्स लगना चाहिए वो एमएमआर से भी ज्यादा है, जैसे for an example foreign company, you know that foreign company के लिए अगर आप हाईएस्ट टैक्स देखोगे तो हाईएस्ट टैक्स रेट 43.68% रहता है। लेकिन शेयर तो पता है ना, तो AOP बीओआई पे टैक्स कैसे लगेगा? तो AOP बीओआई पे टैक्स लगाने के लिए आप एक काम करो, AOP बीओआई की जितनी इनकम है उसमें आपको देखना है फॉरेन कंपनी का शेयर कितना है, क्योंकि शेयर तो पता है, तो फॉरेन कंपनी का शेयर कितना है उतनी इनकम पे टैक्स पे करना है 43.68% से और बाकी इनकम AOP बीओआई की टैक्सेबल हो जाएगी एमएमआर की रेट से, दैट इज 42.744%। लेकिन मान लो शेयर पता ही नहीं है तो नोट नंबर टू में आगे, अगर शेयर ही पता नहीं है और कोई फॉरेन कंपनी है वो मेंबर है, तो एक काम करो, फिर जितनी भी AOP बीओआई की इनकम है ना उस पर पूरे पे टैक्स लगा दीजिए आप 43.68% जो कि फॉरेन कंपनी की हाईएस्ट टैक्स रेट रहती है उस रेट से आप टैक्स लगा दीजिए। अब एक क्वेश्चन ये आता है कि सर एक बात बताओ, आप बोल रहे हो कि AOP बीओआई की इनकम पे टैक्स लगेगा, या तो स्लैब रेट से लगेगा या एमएमआर से लगेगा करके, ठीक है, या हो सकता है हायर रेट से भी लग जाए करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे सर, क्वेश्चन ये आता है कि सर इस ये ये तो हो गई इनकम पे tax rate, but what about the special rates of income? Special rates of income mean sir LTCG हुआ 20% वाला, एलटीसीजी 112 है 10% वाला, एसटीसीजी 111 है 15% वाला, उस पर कैसे टैक्स लगेगा? तो मैं आपको बताऊं, देखो बड़ा सिंपल सा लॉजिक है कि अगर मान लो यहां पे AOP बीओआई टैक्स भर रहा है, वो टैक्स भर रहा है स्लैब रेट से, तो तो जो स्पेशल रेट्स की इनकम है वो स्पेशल रेट से ही टैक्सेबल होगी। बट अगर AOP बीओआई टैक्स भर रहा है एमएमआर या किसी हायर रेट से, एमएमआर या किसी हायर रेट से, तो उस पर्टिकुलर केस में पूरी इनकम पे टैक्स लगेगा एमएमआर या हायर रेट से। इवन स्पेशल रेट्स की इनकम है उस पे भी टैक्स लग जाएगा एमएमआर या फिर हायर रेट से। अब एक और चीज समझना सर, एक बात बताओ, जब भी AOP बीओआई ऑलरेडी अपनी इनकम पे टैक्स पे कर देती है तो मेंबर के लिए जो शेयर मिलेगा वो एग्जेम्प्ट होगा या टैक्सेबल? नॉर्मली एग्जेम्प्ट हो जाएगा करके, ठीक है, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन एक बात समझना, अगर AOP बीओआई टैक्स पे कर रही है स्लैब रेट से तो मेंबर का शेयर जो है ना वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा, एक बार मेंबर की इनकम में जोड़ना पड़ेगा और उसके बाद रिबेट मिलेगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि सर एक बात बताओ, AOP बीओआई की इनकम में मेंबर का शेयर कैसे निकालते हैं? तो मेंबर का शेयर निकालने के लिए इन्होंने एक मेथड दे रखा है कि मेंबर का शेयर कैसे निकालने का। तो सबसे पहले आप एक काम करिए, AOP बीओआई का जितना भी नेट टैक्सेबल इनकम होता है ना वो नेट टैक्सेबल इनकम ले लीजिए, उसमें से आप लेस कर दीजिए जितना AOP बीओआई ने अपने मेंबर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दिया वो आप लेस कर दीजिए, और उसके बाद जो बचेगा ना वो आप पीएसआर में डिवाइड कर दीजिए। तो देखो AOP बीओआई का जितना इनकम है उसमें से जितना रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट मेंबर को दिया था वो लेस कर दिया, उसके बाद जो बचा वो पीएसआर में बांट दिया, और जितना रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दिया था वो वापस से आप ऐड कर दीजिए, वापस से आप ऐड कर दीजिए, जिस मेंबर को जितना रेम्यूनरेशन मिला था, जितना इंटरेस्ट मिला था वो वापस से आप ऐड कर दीजिए, तो वो टोटल बन जाएगा share of the member in the income of AOP BOI. और मैं बता दूं शेयर एग्जेम्प्ट है, टैक्सेबल नहीं होगा, लेकिन अगर AOP बीओआई ने टैक्स भरा है वो स्लैब रेट से भरा है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, आपको मेंबर का शेयर जो है वो मेंबर की खुद की इनकम में एक बार ऐड करना पड़ेगा और उसके बाद में रिबेट मिलेगी। तो आप क्या करोगे, तो देखिए सबसे पहले आप मेंबर की जो इनकम है अदर इनकम वो ले लीजिए, उसके बाद उसको जो शेयर मिला वो भी ऐड करिए, लेकिन ये तभी करना है जब AOP बीओआई टैक्स पे कर रही है स्लैब रेट से। अगर AOP बीओआई एमएमआर से टैक्स पे कर रही है या हायर रेट से टैक्स पे कर रही है तो ये सब प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, but AOP BOI slab rate से टैक्स पे कर रही है तो आपको यहां पे ऐसा करना पड़ेगा कि जो भी AOP बीओआई का शेयर आया मेंबर को वो शेयर ले लीजिए, उसमें ऐड कर दीजिए, उसकी जो अदर इनकम है वो अदर इनकम को ऐड कर दीजिए, ये उसकी टोटल इनकम हो गई। अब आप उस पर क्या कर दीजिए, टैक्स लगा लीजिए।
ऐड करिए health and education cess, surcharge वगैरह ऐड कर दीजिए और उसके बाद आप एक काम करिए, रिबेट ले लीजिए अंडर सेक्शन 86 का। और 86 का रिबेट कैसे लेंगे कि भैया यहां पे टैक्स आ कितना रहा है, tax liability on the total income divide by total income है कितनी, net taxable income including that share, और मल्टीप्लाई कर दीजिए शेयर ऑफ AOP बीओआई कितना है, that is the doubly tax income कितनी है, उसका प्रोपोर्शनेटली आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका रिबेट आ जाएगा अंडर सेक्शन 86 और रिबेट लेस कर दीजिए, आपके पास में बच जाएगा net tax payable by the member, member इतना टैक्स पे करेगा। अब एक और बात समझना, मैंने आपको क्या बोला अभी थोड़ी देर पहले कि AOP बीओआई अपने मेंबर को जो भी इंटरेस्ट देता है, रेम्यूनरेशन देता है, वो पूरा डिसअलाउड होगा, इंटरेस्ट भी पूरा डिसअलाउड होगा, आंसर इज यस। लेकिन एक चीज समझना, अगर कोई भी मेंबर है, वो मेंबर किसी AOP बीओआई में इंडिविजुअल कैपेसिटी में मेंबर है और इंटरेस्ट रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में मिल रहा है तो इंटरेस्ट अलाउ होगा। या कोई मेंबर जो है वो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे मेंबर है और इंटरेस्ट अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे मिल रहा है तो वो इंटरेस्ट अलाउ हो जाएगा। You got my point और not? Yes. So this is the completion of your topic AOP and BOI. Yes people, now next topic हम रिवाइज करने वाले हैं, that is the taxation of trust. Trust का मतलब चैरिटेबल Trust और रिलीजियस Trust. अब एक बात समझना सर, रिलीजियस Trust का मतलब क्या होता है? तो रिलीजियस के बारे में कहीं पे कोई भी नहीं दे रखा। तो एक चीज समझना, रिलीजियस का मतलब होता है जो भी मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा वाले Trust होते हैं उसको हम बोलते हैं रिलीजियस Trust. लेकिन what is the meaning of the charitable trust? तो चैरिटेबल Trust के लिए उन्होंने यहाँ पे डेफिनेशन दे रखी है और वो डेफिनेशन दे रखी है सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 15 में। और 2 क्लॉज नंबर 15 ये बताता है कि चैरिटेबल का मतलब होगा क्या। तो चैरिटेबल का मतलब अगर कोई भी Trust है उसका ऑब्जेक्टिव ये है तो उसको चैरिटेबल Trust माने जाएंगे। यहां पे ऑब्जेक्टिव में क्या क्या है, सबसे पहला relief of the poor. Relief of poor का मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी Trust है वो अगर रोटी कपड़ा मकान है उसके टुवर्ड्स कुछ काम कर रहा है और उसमें रिलीफ है वो पुअर लोगों को दे रहा है तो उस पर्टिकुलर केस में वो चैरिटेबल Trust माना जाएगा। दूसरा यहां पे लिखा हुआ है एजुकेशन। अगर कोई भी Trust ऐसा है जिसका ऑब्जेक्टिव एजुकेशन है तो वो आपका चैरिटेबल Trust माना जाएगा। या फिर अगर मेडिकल रिलीफ है, मीन्स हॉस्पिटल वगैरह है या फिर मेडिकल इंस्टीट्यूशन है, that is called medical relief, तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारा चैरिटेबल Trust माना जाएगा। या फिर उसका ऑब्जेक्टिव योगा है तो उस पर्टिकुलर केस में भी ये चैरिटेबल माना जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है preservation of the environment including the watershed, forest and wild life. अगर प्रिजर्वेशन ऑफ द एनवायरमेंट से रिलेटेड अगर कोई Trust काम कर रहा है तो वो चैरिटेबल Trust है। या फिर preservation of the historical places monument से रिलेटेड अगर कोई भी ऑब्जेक्टिव है तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारा चैरिटेबल Trust माना जाएगा। तो एक बात समझना, यहां पे टोटल आपका 1 2 3 4 5 6, 6 पॉइंट क्या बोलते हैं, all people pay attention. Charitable means relief of the poor, second is the medical, third is the yoga, fourth is the education, fifth is the preservation for historical places, monuments and preservation of the watersheds and forest and all, that is called your charitable. वो Trust चैरिटेबल माना जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे लास्ट में पॉइंट नंबर जी है ना, that G point is basically etcetera etcetera. और यहां पे जी पॉइंट में लिखा हुआ है advancement of any other objective of general public utility. Mean general public utility के लिए अगर कुछ भी काम करता है कोई भी Trust है जिसका general public utility, general public utility means common सब लोगों के लिए, अगर ऐसा ऑब्जेक्टिव है तो वो भी तुम्हारा चैरिटेबल Trust माना जाएगा। तो एक बात समझना, ये लास्ट वाला पॉइंट क्या होता है, advancement of any other objective of general public utility है, वो चैरिटेबल Trust माना जाएगा। लेकिन एक बात बता, बताऊं आपको, नेक्स्ट टू मिनट्स जो भी मैं डिस्कस करने वाला हूं that is only for the advancement of any other objective of general public utility, जो पॉइंट नंबर जी है उसी से रिलेटेड मैं डिस्कस करने वाला हूं। अब एक चीज समझना, advancement of any other objective of general public utility charitable माना जाएगा, लेकिन लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर आपका objective advancement of any other objective है ना for the general public utility, तो उसमें आपका बिजनेस का रिसिट है, जो कमर्शियल रिसिट है, वो आपके Trust के टोटल रिसिट के ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे फॉर एन एग्जांपल एक Trust है और उस Trust का टोटल रिसिट है वो आपका हंड्रेड करोड़ है, तो उसमें आपका बिजनेस का रिसिट जो रहेगा वो बिजनेस का receipt only up to twenty percent हो सकता है, मींस ट्वेंटी करोड़ रुपीस या उससे कम है तो वो चैरिटेबल Trust उस ईयर में है। लेकिन अगर मान लो फॉर एन एग्जांपल आपका टोटल रिसिट हंड्रेड करोड़ है और उसमें बिजनेस का रिसिट ट्वेंटी थ्री करोड़ हो गया, तो उस पर्टिकुलर ईयर में वो Trust तुम्हारा चैरिटेबल Trust नहीं है। लेकिन गाइस ये वाला पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूं ना, that is only for the advancement of any other objective of general public utility. यहां पे रिलीफ ऑफ पुअर है, एजुकेशन, योगा, मेडिकल, उसमें आप कितना भी बिजनेस रिसिट है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये लिमिट सिर्फ एंड सिर्फ किसके लिए है, advancement of any other objective of general public utility के लिए है। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया, चैरिटेबल Trust का मतलब क्या होगा, तो चैरिटेबल पर्पज मींस यहां पे टोटल सेवन मीनिंग है। सबसे पहला क्या आएगा, relief of poor, second medical, education, yoga, preservation of historical places, monuments, preservation of the forest and all, wild life and all. Now last is any other objective of general public utility. अब एक बात समझना, advancement of any other objective of general public utility है वो चैरिटेबल तभी माना जाएगा जब उस पर्टिकुलर ईयर में उस Trust के टोटल ग्रॉस रिसिट में बिजनेस का ग्रॉस रिसिट है वो अप टू ट्वेंटी परसेंट है। अगर वो ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा है तो उस पर्टिकुलर ईयर में वो Trust तुम्हारा चैरिटेबल Trust नहीं माना जाएगा। लेकिन एक बात समझना, अगर मान लो किसी भी ईयर में ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा हो गया बिजनेस का gross receipt total gross receipt के, तो क्या उस ईयर में रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना पड़ेगा? Answer is no, there is no need to cancel the registration, but उस ईयर में वो Trust है वो चैरिटेबल Trust नहीं है। अगले साल अगर वो ट्वेंटी परसेंट की लिमिट में आ जाता है तो अगले साल वापस से वो Trust है वो तुम्हारा चैरिटेबल Trust माना जाएगा। अब अपन चलते हैं सेक्शन इलेवन पे, और सेक्शन इलेवन सब सेक्शन वन ये बोलती है कि Trust की कौन कौन सी इनकम एग्जेम्प्ट होती है। तो सबसे पहली चीज ध्यान रखना, Trust की जो भी इनकम होती है, income derived from property held under trust, इसका मतलब gross receipt of the trust. जो भी Trust की ग्रॉस रिसिट होती है ना, उस ग्रॉस रिसिट में से फिफ्टीन परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगा। मींस फिफ्टीन परसेंट आप सीधा सेट असाइड कर लीजिए, सीधा स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लीजिए, और उसके बाद में रिमेनिंग एटी फाइव परसेंट जो बचता है उस एटी फाइव परसेंट में से जितना उस Trust ने अप्लाइड कर दिया for the charitable and religious purpose in India, means India में किसी चैरिटेबल एंड रिलीजियस पर्पस के लिए जितना आपने खर्चा कर दिया वो लेस कर दीजिए, जो भी रिमेनिंग बचेगा वो रिमेनिंग Trust की इनकम बच जाएगी। तो देखिए मैंने क्या बोला, Trust की जो भी ग्रॉस रिसिट होती है उस ग्रॉस रिसिट को पहले फिफ्टीन परसेंट आप सेट असाइड कर दीजिए, सीधा स्टैंडर्ड डिडक्शन है, और उसमें से रिमेनिंग जो एटी फाइव परसेंट रहेगा उसमें से जितना आपने चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस इन इंडिया के लिए जितना अप्लाइड कर दिया, मीन जितना खर्चा कर दिया, वो आपका लेस हो जाएगा, बाकी बचेगा वो Trust की इनकम बचेगी जिस पे टैक्स लगेगा। लेकिन एक चीज समझना, Trust का जो ग्रॉस रिसिप्ट आप लोगे उसमें क्या सर डोनेशन भी इसका पार्ट बनेगा? Answer is yes, donation is also treated as the income of the trust, और जो Trust को डोनेशन मिल रहा है वो ग्रॉस रिसिप्ट में आएगा। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, कॉर्पस डोनेशन नहीं आएगा। यहां पे कॉर्पस डोनेशन नहीं आएगा, कॉर्पस डोनेशन पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है। अब आप बोलोगे कॉर्पस डोनेशन क्या होता है? जैसे एक कंपनी में एक कैपिटल अकाउंट होता है, वैसे ही Trust के लिए कॉर्पस डोनेशन होता है, और कॉर्पस जो फंड होता है ना, कॉर्पस के टुवर्ड जो भी डोनेशन आता है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है, उसको आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो इन सिंपल वर्ड में बता दूं, Trust के लिए तीन इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। एक तो 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन, दूसरा कॉर्पस डोनेशन पूरा एग्जेम्प्ट है, और कॉर्पस डोनेशन एग्जेम्प्ट होगा यहाँ पे, बट यहाँ पे कंडीशन है कि कॉर्पस डोनेशन जो रहेगा ना वो आपको 11/5 के मोड में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, और 11/5 के मोड में आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा till the end of the year. Year जब एंड होगा तब तक आपको क्या करना पड़ेगा, 11/5 के मोड में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और तीसरा, जितना आपने जो भी इनकम है उसमें से जितना आपने अप्लाइड कर दिया फॉर द चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पज इन इंडिया, वो आपका लेस हो जाएगा, और बेटा बाकी जो बचेगा उतना Trust को उस इनकम पे टैक्स पे करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, सर आप बोल रहे हो कि income applied for the charitable और रिलीजियस पर्पस इन इंडिया, यहां अप्लाइड का मतलब क्या होता है? अप्लाइड का मतलब ओनली रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर भी चलेगा। Right answer is capital expenditure भी चलेगा। तो भले आप रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए खर्चा करो, कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए खर्चा करो, जितने भी खर्चे होंगे ना वो सब तुम्हारे अप्लाइड में चले जाएंगे और रिमेनिंग जो बचेगा वो Trust की इनकम बन जाएगी। अब एक बात समझना, कभी कभी क्या होता है कि Trust ने मान लो जितना इनकम है, फॉर एन एग्जांपल एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे फॉर एन एग्जांपल एक Trust है, उसका इस साल में जो इनकम है, ग्रॉस रिसिप्ट है, वो 20 लाख है, और उस 20 लाख में से पहले आप 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लेंगे, that comes to the 3 lakh rupees. Remaining कितना बचा, 17 लाख। 17 लाख में से फॉर एन एग्जांपल उन्होंने 10 लाख है वो अप्लाइड कर दिया और 7 लाख अभी तक अप्लाइड नहीं किया है। 7 लाख अप्लाइड नहीं किया तो 7 लाख पे टैक्स पे करना पड़ेगा। नाउ क्वेश्चन इज दैट कि sir is there is any other option कि उस 7 लाख पे टैक्स ना पे करे? Answer is yes. अब यहां पे एक एक्सप्लेनेशन होती है, एक्सप्लेनेशन नंबर 1 सेक्शन 11(1) की, और ये एक्सप्लेनेशन में दो ऑप्शन है, एक तो ऑप्शन ए वाला और एक ऑप्शन बी वाला। और ऑप्शन ए क्या बोलता है कि अगर ऐसा भी तो हो सकता है जैसे इन्होंने जो इनकम रिकॉर्ड की है 20 लाख की, उस 20 लाख में कुछ अमाउंट ऐसा है जो इस बार रिसीव नहीं हुआ है, मींस उन्होंने इनकम तो रिकॉग्नाइज कर दी है बट अमाउंट रिसीव्ड नहीं हुआ है। तो लॉ मेकर्स यहां पे बोलते हैं कि अगर ऐसा केस है कि आपने जो इनकम 20 लाख रुपए रिकॉर्ड की है, फॉर एन एग्जांपल इस 20 लाख में 4 लाख रुपीस ऐसा है जो आपको इस साल में रिसीव हुआ नहीं है, तो एक काम करना है, Trust क्या करेगा, up to the due date of return filing, return filing की ड्यू डेट से पहले पहले एक डिक्लेरेशन देगा असेसिंग ऑफिसर को कि सर इस 20 लाख की इनकम में से 4 लाख का इनकम हमको रिसीव नहीं हुआ है, हम आपसे प्रॉमिस करते हैं जिस ईयर में ये रिसीव होगा उस ईयर में या उसके अगले साल हम इसको एक्चुअल में अप्लाइड कर देंगे, तो इस पर्टिकुलर ईयर में, इस करंट ईयर में ये आपका डीम टू बी अप्लाइड माना जाएगा और उस पर आपको कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। तो देखो मैंने क्या बोला कि अगर मान लो लास्ट डेट पे आपने कोई ऐसी इनकम है जो अक्रूअल बेसिस पे आपने ऑलरेडी इनकम में इंक्लूड कर दिया है, बट वो पैसा आपको एक्चुअल में रिसीव्ड नहीं हुआ है, तो यहां पे ये पहला ऑप्शन ये बोलता है आउटस्टैंडिंग वाला ऑप्शन कि रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले आप असेसिंग ऑफिसर को ऐसा एक डिक्लेरेशन लिख के दे दीजिए कि सर जिस ईयर में ये इनकम हमको मिलेगी उस ईयर में या उसके अगले साल में हम इसको एक्चुअल में अप्लाइड कर देंगे, तो इन करंट ईयर वो आपका डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा। लेकिन बाबा एक चीज समझना, जिस ईयर में वो पैसा आपको मिलेगा ना उस ईयर या उसके अगले साल उसको एक्चुअली अप्लाइड करना पड़ेगा। और एक बात समझना, जब आप इन फ्यूचर में एक्चुअल अप्लाइड करोगे तो क्या उस ईयर में अप्लाइड में लेंगे? आंसर इज नहीं लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी अभी आपको करंट ईयर में आप उसको डीम टू बी अप्लाइड में ले चुके हो। लेकिन एक बात समझना, जिस ईयर में वो पैसा मिला उस ईयर एंड उसके नेक्स्ट ईयर में आपको उसको एक्चुअल अप्लाइड करना पड़ेगा। अगर आपने उसको एक्चुअल में अप्लाइड नहीं किया तो जो भी रिमेनिंग अमाउंट जितना आपने एक्चुअल में अप्लाइड नहीं किया वो सीधा आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा, और वो टैक्सेबल होगा अंडर सेक्शन 115 बीबीआई में, और 30% की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा उस पर अंडर सेक्शन 115 बीबीआई। तो जिस ईयर में रिसीव हुआ उस ईयर में उसको एक्चुअल अप्लाइड करना है या उसके अगले साल में। तो अगर आप अप्लाई एक्चुअली नहीं कर पाए तो जिस ईयर में रिसीव हुआ ना उसके नेक्स्ट ईयर में ये आपकी इनकम बन जाएगी अंडर सेक्शन 115 बीबीआई एंड डायरेक्टली वो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा एट द रेट 30%। अब एक बात समझना, एक और ऑप्शन होता है that is the any other reason. Any other reason क्या होता है कि मेनी टाइम Trust को डोनेशन मिलता है at the end of the year. हो सकता है ना Trust को डोनेशन मिला मान लो 27 मार्च को या फिर 28 मार्च को, 25 मार्च को। Many time it is not possible for the trust to spend that amount in the that short duration. ऐसा जरूरी नहीं ना Trust कैसे खर्च करेगा यार, दो चार पांच दिन में करोड़ों रुपए खर्च करना इज वेरी लाइक डिफिकल्ट करके। तो इसमें एक ऑप्शन होता है, इस ऑप्शन में यह बोला जाता है कि Trust एक डिक्लेरेशन लिख के दे देता है असेसिंग ऑफिसर को कि सर ये इनकम जो है वो हम अगले साल यूज कर लेंगे, इसको हम अगले साल एक्चुअली अप्लाइड करेंगे, तो कोई बात नहीं, करंट ईयर में वो आपका डीम टू बी अप्लाइड मान लिया जाएगा और उस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं भरना है। लेकिन नेक्स्ट ईयर ऑब्वियसली आपको एक्चुअली अप्लाई करना पड़ेगा। नेक्स्ट ईयर जब आप एक्चुअल अप्लाई कर रहे होंगे तो क्या नेक्स्ट ईयर के अप्लाइड में आएगा? आंसर इज नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप पहले करंट ईयर में इसको डीम टू बी अप्लाइड ले चुके हो। बट अगर नेक्स्ट ईयर में आपने इसको एक्चुअल अप्लाई किया ही नहीं तो मैं बता दूं नेक्स्ट ईयर में ये आपकी वापस से इनकम बन जाएगी और ये टैक्सेबल हो जाएगा at the rate 30% under section 115 BBI. उसके बाद में एक एक्सप्लेनेशन नंबर 2 है। एक्सप्लेनेशन नंबर 2 ये बोलती है कि अगर कोई Trust है वो किसी दूसरे Trust को डोनेशन देता है, दूसरे Trust को डोनेशन देता है तो क्या डोनेशन भी अप्लाइड माना जाएगा क्या? मींस अगर कोई Trust है वो दूसरे Trust को एज अ डोनेशन देता है तो डोनेशन भी क्या खर्चा माना जाएगा, वो भी क्या अप्लाइड माना जाएगा for the charitable and religious purpose in India? Right answer is yes, वो भी अप्लाइड माना जाएगा। अगर कोई Trust दूसरे Trust को डोनेशन देता है तो वो डोनेशन भी अप्लाइड माना जाएगा, it will be treated as the applied. लेकिन एक चीज समझना, अगर किसी Trust ने दूसरे Trust को डोनेशन दिया है और दूसरा Trust रजिस्टर्ड है अंडर सेक्शन 12 AA, 12 AB या 1023 सी में रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन है तो वो अप्लाइड तो माना जाता है। लेकिन अगर मान लो आगे वाले को एज अ कॉर्पस डोनेशन दिया तो वो अप्लाइड नहीं माना जाएगा।
मतलब किसी दूसरे Trust को डोनेशन दिया वो अप्लाइड माना जाता है, लेकिन दूसरे Trust को आपने डोनेशन दिया है, अगर वो एज अ कॉर्पस डोनेशन दिया तो उस पर्टिकुलर केस में वो अप्लाइड नहीं माना जाएगा और इसको आप डिडक्शन नहीं ले सकते, एज अ अप्लाइड उसको कंसिडर नहीं कर सकते। अब एक और चीज समझना, जब भी Trust कोई भी खर्चा करता है, अप्लाइड करता है, कोई भी खर्चा करता है, भले वो कैपिटल हो या रेवेन्यू हो, उसके लिए Trust को section 40A sub section 3, section 40A sub section 3A and section 40 clause number A sub clause number 1A जो कि हमने पीजीबीपी में पढ़ा था, वो यहां पे भी फॉलो करना पड़ेगा। और 40A sub section 3 और 3A क्या बोलता है कि अगर मान लो सिंगल डे में सिंगल पर्सन को आप 10,000 से ज्यादा का अगर पेमेंट करते हो तो वो कैश में नहीं कर सकते। It has to be paid by account pay cheque, account pay demand draft या any mode of electronic clearing system. अगर आपने कैश में पेमेंट किया तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, वो आपका अलाउ नहीं होगा, इसका मतलब यहां पे अप्लाइड माना नहीं जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर पहले ऑलरेडी अप्लाइड ले लिया था on the due basis and current year में अगर आप कैश में पेमेंट कर रहे हो तो उस पर्टिकुलर ईयर में, करंट ईयर में वो वापस से आपकी इनकम बन जाएगी। यहां पे जो section 40 clause number A sub clause number 1 A ये बोलता है कि किसी रेजिडेंट पर्सन को अगर आप पेमेंट करते हो और वहां पे टीडीएस काटना है और अगर आपने टीडीएस नहीं काटा या फिर टीडीएस काटा बट आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक वो टीडीएस गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया तो 30% खर्चा डिसअलाउड हो जाता है। तो ये 30% वाला कॉन्सेप्ट यहां पे भी लगेगा और 30% खर्चा है वो आप अप्लाइड में इस साल में नहीं ले पाओगे। फिर जिस ईयर में वो टीडीएस आप गवर्नमेंट को जमा कराओगे उस ईयर में वो 30% खर्चे का डिडक्शन आप ले सकते हैं। उसके बाद में एक एक्सप्लेनेशन 3A है जो इसी साल से आई है by finance act 2022, but this is applicable from the assessment year 21-22, retrospectively इसका इंप्लीकेशन आया है। ये सेक्शन क्या बोलती है कि अगर कोई भी टेंपल है, मॉस्क है, गुरुद्वारा है या चर्च है, मींस यहां पे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा या चर्च है, उनको अगर कोई भी डोनेशन मिलता है और वो डोनेशन अगर रिपेयर के लिए मिला है या रिनोवेशन के लिए मिला है उस टेंपल के, चर्च के, गुरुद्वारा या मॉस्क के, तो मैंने क्या बोला, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा वाले या गिरजाघर वाले जो Trust है उनको अगर कोई भी डोनेशन मिलता है रिपेयर या रिनोवेशन के लिए, तो रिपेयर या रिनोवेशन के लिए डोनेशन मिलता है तो इनके पास में दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो ये है कि रिपेयर रिनोवेशन के लिए डोनेशन मिलेगा वो इनकम में ले लो और जितना रिपेयर कराया वो आप अप्लाइड में ले लो। नहीं तो इस बार इन्होंने एक ऑप्शन दिया है हमारी गवर्नमेंट ने कि जो भी डोनेशन मिलेगा टुवर्ड्स द रिपेयर और renovation of temple, mosque, gurdwara और चर्च, देन इनके पास में ऑप्शन है कि इस डोनेशन को ये एज अ कॉर्पस मान सकते हैं, एज अ कॉर्पस मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एज अ कॉर्पस मान सकते हैं। और अगर कॉर्पस माना तो पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाएगा, अगर कॉर्पस माना तो पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाएगा, जो भी डोनेशन है वो पूरा एग्जेम्प्ट, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, कॉर्पस मान सकते हैं। बट कॉर्पस मानना है तो फोर कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली कंडीशन तो यह है कि वो डोनेशन है ना वो रिपेयर रिनोवेशन के लिए ही यूज होना चाहिए, Repair renovation of the temple, church, gurdwara और आपका जो मॉस्क है उसके लिए ही यूज होना चाहिए। सेकंड कंडीशन यह है कि वो वाला अमाउंट किसी और पर्सन को एज अ डोनेट नहीं कर सकते, किसी और को डोनेशन नहीं दे सकते।
तीसरी कंडीशन यह है कि उसको सेपरेटली मेंटेन करना पड़ेगा, सेपरेटली आइडेंटिफाइबल होना चाहिए कि ये रिपेयर रिनोवेशन वाला डोनेशन है। एंड लास्ट कंडीशन यह है कि उस पैसे को 11/5 में जमा कराना पड़ेगा, जो 11/5 के सेफ मोड होते हैं वो सेफ मोड में उस पैसे को जमा कराना पड़ेगा। अब यहां पे एक और चीज समझना, अगर इसमें कोई भी कंडीशन का वायलेशन हो गया तो जिस ईयर में वायलेशन हो गया वो वापस से आपकी इनकम बन जाएगी और उस पर टैक्स लग जाएगा। उसके बाद में एक एक्सप्लेनेशन नंबर 4 आती है और एक्सप्लेनेशन नंबर 4 है, उसके दो पार्ट है। सबसे पहला पार्ट तो यह है कि अगर मान लो Trust ने इस साल में कोई खर्चा किया और वो खर्चा इस साल की इनकम से नहीं किया, खर्चा जो किया वो पुराना कॉर्पस फंड था, उस कॉर्पस फंड में से अगर कोई भी पैसा विड्रॉ करके और इस साल में एक्सपेंडिचर कर दिया तो क्या इस साल के एक्सपेंडिचर में वो आएगा क्या? इस साल के अप्लाइड में आप लोगे क्या? अगर मान लो इस साल में आप एक्सपेंडिचर कर रहे हो वो पुराने कॉर्पस में से, मींस कॉर्पस का जो बैलेंस था उसमें से पैसा विड्रॉ किया और उससे कोई भी खर्चा किया, अप्लाइड किया, तो क्या इस साल के अप्लाइड में आप लोगे? आंसर इज नो, आप इस साल के अप्लाइड में नहीं ले सकते। लेकिन आप उस ईयर के अप्लाइड में लोगे जिस ईयर में वापस इन फ्यूचर ईयर जिस ईयर में इनकम होगी और उस इनकम में से कॉर्पस फंड में जब आप वापस से इन्वेस्टेड बैक करोगे, डिपॉजिटेड बैक करोगे, उस ईयर के खर्चे में आप उसको अप्लाइड में ले सकते हो, अभी आप अप्लाइड में नहीं ले सकते हो। तो बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर आप क्या करते हो, इस साल में कोई खर्चा कर रहे हो और वो आप एक्सपेंडिचर इंकर्ड कर रहे हो, अप्लाइड कर रहे हो, वो पैसा कहां से लाया? आपने कॉर्पस फंड में से पैसा विड्रॉ किया। तो कॉर्पस फंड से अगर कोई पैसा विड्रॉ किया तो उसको अप्लाइड अगर इस साल कर रहे हो तो इस साल के अप्लाइड में वो नहीं आएगा, वो उस ईयर के अप्लाइड में आएगा जिस ईयर में वापस से आप उस कॉर्पस फंड में डिपॉजिटेड बैक करोगे, इन्वेस्टेड बैक करोगे, उस ईयर के अप्लाइड में आप ले सकते हैं। एक और चीज समझना, अगर मान लो इस साल में आप कोई खर्चा कर रहे हो वो आप लोन लेके कर रहे हो या बोरोड अमाउंट से कर रहे हो, मींस आपने कोई लोन लिया या बोरोड अमाउंट है उससे अगर आपने कोई खर्चा किया तो क्वेश्चन आता है कि क्या इसको इस साल में आप अप्लाइड में ले सकते हैं? आंसर इज नो, इस साल के एक्सपेंडिचर में आप नहीं ले सकते, बट उसको आप अप्लाइड में उस ईयर में लेंगे जिस ईयर में आप, जिस ईयर की इनकम में से आप क्या करेंगे, वो बोरोड अमाउंट और लोन अमाउंट जिस ईयर में आप रीपे करेंगे, मींस लोन का जिस ईयर में आप रीपेमेंट करते हैं, बोरोड अमाउंट का जिस ईयर में आप रीपेमेंट करते हैं, रीपेमेंट वाले ईयर में आप उसको अप्लाइड में ले सकते हैं, अभी इस ईयर में आप अप्लाइड में नहीं लेंगे। एक और चीज समझना यहां पे कि क्या सर ऐसा हो सकता है क्या कि कभी आपकी इनकम से ज्यादा खर्चे हो जाए, इनकम से ज्यादा अप्लाइड हो गया तो क्या यहां पे नेगेटिव इनकम आ गई और नेगेटिव इनकम को क्या हम अगले ईयर के लिए कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं? आंसर इज नो, वो आप नहीं कर सकते। ऐसा एक्सप्लेनेशन नंबर 5 बोलती है कि अगर मान लो कभी तुम्हारा अप्लाइड ज्यादा है as compare to the income, तो यहां पे आपका एक्सेस इनकम आया, एक्सेस अप्लाइड आया, तो एक्सेस एप्लीकेशन है उसको आप अगले साल के लिए कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते, वो तुम्हारा लैप्स हो जाएगा और इसको आप कैरी फॉरवर्ड सेट ऑफ वगैरह नहीं कर सकते। एक और एक्सप्लेनेशन इस साल जोड़ी गई जो कि पूरे सेक्शन 11 के लिए है और ये एक्सप्लेनेशन बड़ी इंटरेस्टिंग और मजेदार एक्सप्लेनेशन है जिस पे एग्जामिनर इस बार क्वेश्चन पूछने वाला है। और ये एक्सप्लेनेशन ये बोलती है कि बेटा एक चीज ध्यान रखना, असेसमेंट ईयर 22-23 जो लास्ट ईयर वाला असेसमेंट ईयर था, उस असेसमेंट ईयर से देखो आप अपनी इनकम रिकॉर्ड करोगे ना, Trust इनकम रिकॉर्ड कर सकता है ड्यू और accrual, due basis, accrual basis या फिर कैश बेसिस, जो भी उनको मेथड फॉलो करनी है। वो लोग क्या कर सकते हैं, कैश बेसिस पे भी इनकम रिकॉर्ड कर सकते हैं और ड्यू बेसिस पे भी इनकम रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन आप इस साल से अप्लाइड जो करोगे ना, वो अप्लाइड आपको अलाउ तभी होगा जब आप एक्चुअली एक्सपेंडिचर इंकर करोगे। मींस अप्लाइड है वो एक्चुअल एक्सपेंडिचर इंकर करोगे, उसी का आप एप्लीकेशन ले सकते हो। जैसे फॉर एन एग्जांपल हुआ क्या, एक Trust है उसने कोई कंप्यूटर खरीदे थे और कंप्यूटर का बिल आ गया 29 मार्च को 2023 को, लेकिन उसका पेमेंट हुआ वो अप्रैल मंथ में हुआ। तो क्वेश्चन ये आता है क्या इस साल में अप्लाइड बुक कर सकते हैं? आंसर इज नो। मींस यहां पे जो आपको खर्चे अलाउ होंगे ना, वो खर्चे आपको उसी ईयर में अलाउ होंगे जिस ईयर में आप उसका एक्चुअल में पेमेंट करते हो, उसी ईयर में खर्चे होंगे, अलाउ होंगे। भैया अक्रूअल बेसिस पे अब आप एक्सपेंडिचर नहीं ले सकते। इस साल से ये अमेंडमेंट है बाय फाइनेंस एक्ट 2022 से, and this amendment is applicable from the assessment year 22-23। तो एक चीज ध्यान रखना, कोई भी Trust है वो एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन उसी ईयर में लेगा जिस ईयर में उसका एक्चुअल में पेमेंट होता है, मींस एक्चुअल में खर्चा इंकर किया जाता है, पेमेंट होता है उस ईयर में, not on the accrual basis. Accrual basis आप एप्लीकेशन नहीं ले सकते, पेमेंट बेसिस पे आपको एप्लीकेशन लेना पड़ेगा। उसके बाद एक सेक्शन होती है 11(2)। 11(2) क्या बोलती है कि अगर Trust है, मान लो उसने 85% खर्चा है वो इस साल में नहीं किया और वो क्या करना चाहता है, अपनी इनकम को एक्यूमुलेटेड करना चाहता है स्पेसिफिक पर्पस के लिए और स्पेसिफिक पीरियड के लिए, तो क्या वो अपनी इनकम को एक्यूमुलेट कर सकते हैं और उस पर टैक्स ना भरे अभी? आंसर इज यस। ऐसा ऑप्शन आपको 11(2 में मिलता है। और 11(2 का ऑप्शन है, सबसे इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, एग्जाम में भी आता है एज वेल एज आपने ऑफिस में भी देखा होगा। 11(2 का ऑप्शन क्या बोलता है कि अगर कोई Trust है उसको मान लो इस साल में खर्चा नहीं करना है, बट वो पैसे को क्या करना चाहते हैं, एक्यूमुलेट करना चाहते हैं, उसको क्या करना चाहते हैं, सेट असाइड करना चाहते हैं, तो क्या वो कर सकते हैं? आंसर इज यस, कर सकते हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहां पे आपकी चार कंडीशन होती है। सबसे पहली कंडीशन तो यह है कि वो Trust को क्या करना पड़ेगा, specific purpose and specific period वो लिख के देना पड़ेगा किसको, असेसिंग ऑफिसर को, up to the due date of return filing. इसका एक फॉर्म नंबर 10 होता है अगर आपको याद रहेगा तो। फॉर्म नंबर 10 में क्या करना पड़ता है, specific period as well as specific purpose AO को लिख के देना पड़ता है up to the due date of return filing करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, दूसरी कंडीशन इसमें यह होती है कि आप जो बोल रहे हो sir specific purpose and specific period, period इसमें मैक्सिमम 5 इयर्स का हो सकता है, मैक्सिमम 5 इयर्स का पीरियड हो सकता है, उससे ज्यादा पीरियड नहीं हो सकता करके, ठीक है। दूसरी कंडीशन स्पेसिफिक पर्पस और पीरियड हो गया। तीसरी कंडीशन ये होती है कि जो भी पैसा एक्यूमुलेट करते हैं ना इसमें, उसको किसी और पर्सन को ये डोनेट नहीं कर सकते। और चौथी कंडीशन ये होती है कि भैया जो भी पैसा जो है वो इसमें एक्यूमुलेट करते हैं वो 11(5 में जमा कराना पड़ता है। 11(5 होती है वो 11(5 में सेफ इन्वेस्टमेंट होता है, वो सेफ इन्वेस्टमेंट में उसको क्या करना पड़ता है, जमा कराना पड़ता है। अब एक बात समझना, यहां पे मैं बोल रहा हूं कि मैक्सिमम जो फाइव ईयर का पीरियड ऑफ होल्डिंग पीरियड होता है, यहां पे आप एक्यूमुलेट है वो मैक्सिमम फाइव ईयर के लिए कर सकते हैं। क्या हम थ्री इयर्स के लिए कर सकते हैं? Answer is yes. Four year के लिए कर सकते हैं? Answer is yes. Five year के लिए कर सकते हैं? Answer is yes. क्या हम सेवन ईयर्स के लिए कर सकते हैं? Answer is no. Maximum you can like accumulate for the five year. लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो फाइव ईयर के लिए एक्यूमुलेट किया लेकिन उसके बीच में कोर्ट का स्टे आ गया, कोर्ट का स्टे आ गया, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल एक टेम्पल बनवाने के लिए आपने एक्यूमुलेट किया था पैसा, बट कोर्ट का स्टे आ गया, बोला नहीं आप टेम्पल नहीं बना सकते, और वो स्टे दस साल तक चला, तो क्या वो पीरियड भी कंसिडर होगा? आंसर इज वो पीरियड आपका एक्सक्लूड हो जाएगा, वो पीरियड आपका फाइव ईयर काउंट करते टाइम एक्सक्लूड हो जाएगा। मींस इतना पीरियड जितना स्टे रहा कोर्ट का उतना आपका एड ऑन हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, आप बोल रहे हो सर फाइव इयर्स के लिए मैक्सिमम एक्यूमुलेट कर सकते हैं, बट ये फाइव ईयर कहां से काउंट होंगे? तो एक चीज ध्यान रखना, जिस ईयर में एक्यूमुलेट किया जाता है उस ईयर को छोड़ दीजिए और नेक्स्ट फाइव ईयर काउंट होंगे। जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं बता दूं, प्रीवियस ईयर 22-23 में अगर आप एक्यूमुलेट कर रहे हैं तो नेक्स्ट फाइव ईयर काउंट होंगे 23, 24, 25, 26, 27, 28 है, वहां तक आपके काउंट होंगे फाइव ईयर। अब एक और चीज समझना सर, अगर मान लो एक सेक्शन होती है दैट इज द 11(3), 11(3 क्या बोलती है? वायलेशन की बात करती है। पहला वायलेशन के अगर मान लो इन फ्यूचर में जाके उस पैसे को आपने किसी गलत पर्पस के लिए यूज किया, मींस आपने स्पेसिफिक पर्पस को छोड़ के किसी और पर्पस के लिए यूज किया, तो जिस ईयर में आप किसी और पर्पस के लिए यूज करते हो उस ईयर में वो आपकी इनकम बन जाएगी और 115 बीबीआई में सीधा 30% की रेट से टैक्सेबल हो जाएगी। एक और चीज समझना, अगर आपका फाइव ईयर्स का एक्यूमुलेशन था और फाइव ईयर कंप्लीट हो गया, फाइव ईयर के लिए आपने एक्यूमुलेट किया और फाइव ईयर कंप्लीट हो गया, तो जिस फाइव ईयर कंप्लीट हो गया ना, तो भैया फिफ्थ ईयर में जाके वो वापस आपकी इनकम बन जाएगी। यहां पे अमेंडमेंट है। लास्ट ईयर तक क्या होता था पता है, एक बोनस ईयर और मिलता था, फाइव ईयर के बाद सिक्स्थ ईयर में जाके इनकम बनती थी। अब ऐसा नहीं होता। अब यहां पे क्या होता है, आपके फिफ्थ ईयर की जाके वो क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। फिफ्थ ईयर की जाके वो क्या बन जाएगी, आपकी इनकम बन जाएगी। अगर आपने फोर्थ ईयर के लिए एक्यूमुलेट किया है तो फोर्थ ईयर में आपको उसको यूटिलाइज करना है, अदरवाइज वो फोर्थ ईयर की आपकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। आपने किसी और Trust को डोनेट कर दिया तो जिस ईयर में आपने किसी और Trust को डोनेट कर दिया वो वापस से आपकी इनकम बन जाएगी, और उस पैसे को अगर आपने इलेवन फाइव में जमा नहीं कराया तो जिस ईयर में वायलेशन हुआ उस ईयर में वो आपकी इनकम बन जाएगी। और मैं बता दूं ये इनकम है वो वन वन फाइव बीबीआई में बनेगी और थर्टी परसेंट की रेट से टैक्स लगेगा। ये भी अमेंडमेंट है। लास्ट ईयर तक क्या होता था, इस पर टैक्स रेट क्या लगेगी वो कुछ नहीं दे रखा था, अब आपको इस साल से दिया है कि वो थर्टी परसेंट की रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। एक सेक्शन हुआ करती है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन ये बोलती है कि अगर आपको इलेवन टू का एग्जेम्पशन चाहिए ना, ये वाला फाइव ईयर वाला, तो आपको दो कंडीशन और सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली चीज तो आपको रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले वो आपका फॉर्म टेन देना पड़ेगा एओ को, और दूसरी कंडीशन ये है कि उस ईयर का रिटर्न भी आपको टाइम पे फाइल करना पड़ेगा। उस ईयर का रिटर्न है वो रिटर्न भी आपको टाइम पे फाइल करना पड़ेगा। ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी तभी आपको यहां पे ये एग्जेम्पशन मिलेगी। उसके बाद में एक सेक्शन आती है इलेवन फोर एंड फोर ए। ये सेक्शन ये बोलती है, क्वेश्चन ये आता है कि सर एक बात बताइए, अगर कोई चैरिटेबल रिलीजियस Trust है वो कोई बिजनेस एक्टिविटी कर रहा है तो बिजनेस से जो इनकम होगी क्या उस पर भी एग्जेम्पशन मिलेगा? क्योंकि पीजीबीपी का इनकम आप पीजीबीपी के प्रोविजन के हिसाब से निकालोगे और पीजीबीपी का प्रोविजन से के हिसाब से जो इनकम आया पीजीबीपी का, क्या उस पर भी एग्जेम्पशन मिलेगा like 15%, 85% and all? Right answer is yes. अगर वो business incidental to attainment of the main objective of trust है एंड उस बिजनेस से रिलेटेड आपने books of account separately maintain की है तो देखो मैंने क्या बोला, अगर कोई Trust है वो अगर बुक्स का बिजनेस और Trust जो है, जैसे एग्जांपल के लिए इस्कॉन टेंपल है वो बुक्स का बिजनेस करते हैं, गीता की बुक बेचते हैं, या तिरुपति बालाजी है वो लड्डू भी बेचते हैं करके, ठीक है। तो ये बिजनेस है बट ये incidental to attainment of the main objective of trust है और उसके लिए उन्होंने separately books of accounts maintain की है, तो उस पर्टिकुलर केस में जो बिजनेस का इनकम रहेगा उस पर भी एग्जेम्पशन मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे अगर मान लो असेसिंग ऑफिसर वो बिजनेस की इनकम निकालता है और असेसिंग ऑफिसर ने बिजनेस की इनकम बढ़ा दी, अगर असेसिंग ऑफिसर बिजनेस की इनकम निकालता है और असेसिंग ऑफिसर ने अगर बिजनेस की इनकम बढ़ा दी तो असेसिंग ऑफिसर ने जितना इनकम को बढ़ाया ना वो फिर कंसीलमेंट ऑफ इनकम माना जाएगा और उस पर सेपरेटली टैक्स लग जाएगा और ऐसा माना जाएगा कि जितना इनकम एओ ने बढ़ाया है उतना you have not applied for the charitable और रिलीजियस पर्पस और वो तुम्हारे लिए टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद एक सेक्शन होती है 11(5 करके और 11(5 ये बोलती है सेफ इन्वेस्टमेंट। Trust को देखो अपन ने क्या पढ़ा सबसे पहले कि आपका कॉर्पस डोनेशन है वो 11(5 में जमा करना चाहिए। उसके बाद दूसरी चीज अपन ने पढ़ी 11(2 वाला जो है वो आपको यहाँ पे सेफ इन्वेस्टमेंट 11(5 में जमा करना चाहिए। एज वेल एज मैं आपको बताऊं, मैं आपको सेक्शन 13(1 में जाके ये बताऊंगा कि Trust का जितना भी पैसा होता है वो 11(5 में ही जमा होना चाहिए। अब 11(5 का मतलब होता है यहाँ पे सेफ इन्वेस्टमेंट। अब आप सेफ इन्वेस्टमेंट कहां कहां माना जाएगा, या तो आप एक काम करिए गवर्नमेंट सेविंग सर्टिफिकेट है उसमें इन्वेस्ट कर लीजिए, या फिर यूटीआई की जो यूनिट्स है उसमें इन्वेस्ट करिए, या सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की सिक्योरिटी में Trust इन्वेस्ट कर सकता है, या डिबेंचर किसी कंपनी के खरीद सकता है which is guaranteed by the government, या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकता है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकता है Trust, या इक्विटी शेयर डिपॉजिटरीज के खरीद सकता है, या stock certificate as defined in the sovereign gold bond scheme है 2015 वो खरीद सकता है, या फिर एनएसडीसी के शेयर्स खरीद सकता है, या फिर शेयर्स ऑफ स्टॉक एक्सचेंज या सब्सिडरी ऑफ स्टॉक एक्सचेंज जैसे बीएसई एनएसई है उनके शेयर्स भी खरीद सकता है Trust. उसके साथ साथ में ये पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट कर सकते हैं, किसी भी बैंक में एफडी कर सकते हैं, बैंक में खाते में जमा करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक है वहां पे भी ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसके साथ साथ में किसी भी पब्लिक सेक्टर कंपनी में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पब्लिक सेक्टर कंपनी का मतलब होता है गवर्नमेंट कंपनी। जैसे एग्जांपल के लिए बीपीसीएल है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है, या फिर एयर इंडिया थी, वो पब्लिक सेक्टर कंपनी में आती है, तो पब्लिक सेक्टर कंपनी में भी ये लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज समझना, अगर पब्लिक सेक्टर कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया लेकिन आगे जाके वो पब्लिक सेक्टर कंपनी नहीं रही तो, तो यहां पे ये लोग बोलते हैं कि अगर मान लो पब्लिक सेक्टर कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया, एग्जांपल के लिए लेता हूं, मान लो कि Trust है उसने BPCL Bharat petroleum corporation limited में इन्वेस्ट किया, लेकिन बीपीसीएल जाके और रिलायंस में मर्ज हो गई, तो रिलायंस में मर्ज हो गई उस दिन मर्जर की डेट से नेक्स्ट थ्री इयर्स तक ये माना जाएगा कि इन्होंने इन्वेस्टमेंट सही जगह पे कर रखा है।
मैंने क्या बोला कि अगर public sector company public sector company नहीं रही तो जिस दिन नहीं रही उस दिन से नेक्स्ट थ्री इयर्स तक ये अगर शेयर्स में इन्वेस्ट किया है तो ये माना जाएगा ये लेजिटिमेट इन्वेस्टमेंट है for the next three years. लेकिन अगर मान लो वो डिबेंचर बॉन्ड्स वगैरह है तो उस पर्टिकुलर केस में उसकी मैच्योरिटी की डेट तक, मींस जो भी डिबेंचर बॉन्ड्स वगैरह था बीपीसीएल का पुरानी कंपनी का, उसका मैच्योरिटी की डेट तक ये माना जाएगा कि वो तुम्हारा लेजिटिमेट इन्वेस्टमेंट है या मैं बोल सकता हूं सेफ इन्वेस्टमेंट है। उसके साथ साथ में ये जो भी bonds approved by the financial corporation public company providing the long term finance, उनके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, as well as the immovable property में वगैरह इन्वेस्टमेंट कर सकता है Trust. अब एक सेक्शन होती है इलेवन सिक्स करके, और इलेवन सिक्स ये बोलती है कि अगर मान लो कोई भी Trust है वो किसी असेट को अप्लाइड में ले लेता है, जैसे मान लो एक बिल्डिंग बनाई और बिल्डिंग का पूरा खर्चा अप्लाइड में डाल दिया, तो क्या उस पर डेप्रिसिएशन अलाउ होगा? आंसर इज नो, उस पर डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं होगा। बिकॉज जब किसी असेट को आप ऑलरेडी अप्लाइड में ले चुके हो तो अगर आपको डेप्रिसिएशन अलाउ कर दिया तो आप डबल डिडक्शन ले लेंगे, तो आपको वहां पर डेप्रिसिएशन वगैरह अलाउ नहीं होगा। अब एक और चीज समझना, एक इलेवन सेवन करके सेक्शन होती है, वो सेक्शन ये बोलती है कि जब Trust है वो इलेवन ट्वेल्व की एग्जेम्पशन ऑलरेडी ले रहा है, मींस इलेवन ट्वेल्व में उसको ऑलरेडी एग्जेम्पशन मिल रही है 15%, 85% एंड ऑल, 85% के बाद वो अप्लाइड एंड ऑल, तो उस पर्टिकुलर केस में Trust है वो 10 की सीरीज की कोई एग्जेम्पशन नहीं ले सकता। मींस जो भी 10 की सीरीज है वो 10 की सीरीज की कोई भी एग्जेम्पशन नहीं ले सकता, बट उसके दो तीन एक्सेप्शन है। पहला तो टेन वन ले सकता है। टेन वन का मतलब होता है एग्रीकल्चर इनकम, तो कोई भी Trust है उसको अगर एग्रीकल्चर इनकम होती है तो वो सीधा एग्जेम्प्ट है, उसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं, वो सीधा ही एग्जेम्प्ट है, ना तो 85% एंड ऑल, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, एग्रीकल्चर इनकम सीधा एग्जेम्प्ट है। या फिर दूसरा तुम्हारा 1023 सी की एग्जेम्पशन है, वो 1023 सी की एग्जेम्पशन ले सकता है। अब ये 1023 सी क्या होता है अपन पढ़ेंगे, एंड 1046 है वो एग्जेम्पशन ले सकता है। तो कुल मिला के आप ऐसे याद रखेंगे कि अगर कोई Trust है, देखो अगर वो 11 12 का एग्जेम्पशन ले रहा है तो 10 की सीरीज की कोई एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, बट बेटा उसको तीन मिलेगी। एक तो 10 वन ले सकता है एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट, 1023 सी ले सकता है। ये छोटे छोटे कॉलेजेस होते हैं, यूनिवर्सिटीज होते हैं, जिनका अगर gross receipt up to 5 crore है तो उसकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट होती है, वो 1023 सी वाला ले सकता है। एंड 1046 का एग्जेम्पशन ले सकता है जो कि गवर्नमेंट Trust वगैरह होते हैं, वो ले सकता है। बाकी कोई भी 10 की सीरीज की एग्जेम्पशन नहीं ले सकता। अब एक सेक्शन आती है ट्वेल्व ए करके, और ट्वेल्व ए क्या बोलती है कि देखिए अगर कोई भी Trust है ना उसको इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन चाहिए तो उसको तीन कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली कंडीशन तो यह है कि वो Trust रजिस्टर्ड होना चाहिए अंडर सेक्शन ट्वेल्व डबल ए या ट्वेल्व ए बी में। पहले Trust रजिस्टर्ड होते थे ट्वेल्व डबल ए में, अभी Trust रजिस्टर्ड होते हैं ट्वेल्व ए बी में, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन यह है कि अगर मान लो उस उस Trust का इनकम जो है एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो उसको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे और उसकी ऑडिट करानी पड़ेगी चार्टर्ड अकाउंटेंट से। तो देखो दो कंडीशन मैंने बताई। पहली कंडीशन, अगर Trust को इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन चाहिए तो सबसे पहली चीज यह है कि Trust रजिस्टर्ड होना चाहिए अंडर सेक्शन ट्वेल्व ए बी में रजिस्टर्ड होना चाहिए।
दूसरी कंडीशन यह है कि अगर उसकी income before claiming exemption under section 11 and 12 is more than basic exemption, तो Trust को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी पड़ेगी और बुक्स ऑफ अकाउंट्स की ऑडिट करानी पड़ेगी। और तीसरी कंडीशन यह है कि Trust को क्या करना पड़ेगा, अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा up to the due date of return filing. अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो ही Trust को एग्जेम्पशन मिलेगा, अदरवाइज एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। तो देखो पहला क्या बोला मैंने कि भैया Trust है वो आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए ट्वेल्व एबी में, दूसरा उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी है, उसको ऑडिट करानी है अगर उसका इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, और तीसरा उसको अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा up to the due date of return filing. अब एक और चीज समझना, एग्जेम्पशन जो मिलती है इलेवन ट्वेल्व की वो कौन से ईयर से मिलती है? तो मैं बता दूं एग्जेम्पशन जो मिलती है ना वो उस ईयर से मिलती है जिस ईयर में आप रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन करते हो। तो जैसे इस प्रीवियस ईयर में आपने एप्लीकेशन डाला रजिस्ट्रेशन के लिए, तो इस प्रीवियस ईयर से आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। क्या पिछले सालों के लिए एग्जेम्पशन मिलेगा? Answer is no. There may be possibility, जैसे हमारा Trust है वो लास्ट के फाइव ईयर से था बट हमने रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन नहीं डाला था, करंट ईयर में हमने रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन डाला तो करंट ईयर से हमको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। लेकिन यहां पे एक चीज समझना कि अगर जिस दिन रजिस्ट्रेशन Trust का हो रहा है उस दिन मान लो Trust के पुराने कोई असेसमेंट पेंडिंग है, पुराने असेसमेंट पेंडिंग है और पुराने ईयर्स में भी Trust का ऑब्जेक्टिव सेम था, एक्टिविटी सेम थी, तो असेसिंग ऑफिसर है वो पुराने ईयर्स के लिए भी एग्जेम्पशन दे देगा। मींस पुराने ईयर के असेसमेंट पेंडिंग है और पुराने ईयर्स में एक्टिविटी सेम थी और एक्टिविटी सेम थी as well as objective same था जिसके बेसिस पे अब रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो असेसिंग ऑफिसर है वो पुराने ईयर्स के लिए भी एग्जेम्पशन दे देगा। लेकिन एक चीज समझना, ये कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा अगर Trust पहले रजिस्टर्ड था और उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया था, या फिर Trust जो है उसने पहले रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन किया था बट वो एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया था, तो उस पर्टिकुलर केस में प्रायर ईयर के लिए एग्जेम्पशन का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। You got my point और not? Yes. अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर एक बात बताइए, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस चलेगा कैसे? तो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कैसे चलेगा, किसको एप्लीकेशन करनी है, कैसे एप्लीकेशन करनी है, कितने साल के लिए रजिस्ट्रेशन मिलेगा? तो मैं बता दूं ये लास्ट ईयर से पूरा चेंज हो गया है। लास्ट ईयर से पूरा चेंज हो गया है। पहले जो Trust रजिस्टर्ड होते थे ना वो Trust रजिस्टर्ड होते थे ट्वेल्व डबल ए में और अब Trust रजिस्टर्ड होते हैं ट्वेल्व ए बी में। तो एक बात समझना, ये चेंज कब से हुआ? लास्ट ईयर से हुआ और लास्ट ईयर फर्स्ट अप्रैल 2021 से अमेंडमेंट हुआ। और ये अमेंडमेंट क्या बोलता है, देखो सबसे पहले तो जो पुराने रजिस्टर्ड Trust थे उनको क्या करना था, तो उनको जो है वो अपने आप को ट्रांजिशन प्रोविजन में नई सेक्शन में वापस से री रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन करना था। तो सबसे पहला पॉइंट मेरा बोलता है कि जो एग्जिस्टिंग Trust थे जो कि पहले 12A या 12 डबल ए में रजिस्टर्ड थे, तो उनके पास में मौका था, उनको टाइम दिया था कब तक का पता है कि three month from the date on which this amendment came into the force. तो ये अमेंडमेंट आया था फर्स्ट अप्रैल 2021 से और वहां से अगर आप थ्री मंथ काउंट करोगे तो that will be till thirtieth June 2021। Thirtieth June 2021 तक उनको क्या करना था, three month from the date on which this amendment came into force उनको ऑनलाइन कमिश्नर को एप्लीकेशन करनी थी। तो ट्वेल्व डबल ए के जो रजिस्टर्ड Trust थे उनको ट्वेल्व ए बी में कन्वर्ट होने के लिए एक एप्लीकेशन डालनी थी टिल थर्टीएथ जून 2021।
बट वो थर्टीएथ जून 2021 का डेट था। बाद में सीबीडीटी ने सर्कुलर निकाल के उसको थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक बढ़ा दिया था। बट लॉ में लिखा हुआ है कि three month from the date on which this amendment came into force उनको एप्लीकेशन करना था कमिश्नर को। अगर उन्होंने कमिश्नर को एप्लीकेशन कर दिया तो कमिश्नर ने उनको रजिस्ट्रेशन दिया होगा ट्वेल्व ए बी में। कब तक पता है? Within three month from the end of the month in which application was received. मतलब जैसे ही एप्लीकेशन रिसीव हुआ उस मंथ के एंड से थ्री मंथ के अंदर अंदर विदाउट एनी इंक्वायरी, कुछ भी बिना इंक्वायरी किए उनको सीधा फाइव ईयर के लिए ट्वेल्व ए बी में रजिस्ट्रेशन दे दिया। ट्वेल्व ए बी में फाइव इयर्स के लिए रजिस्ट्रेशन दे दिया और उनको एग्जेम्पशन तो पहले से मिलता था, तो एग्जेम्पशन मिलना कंटिन्यू रहेगा, पहले से मिलता रहेगा। ये तो हो गई पुराने Trust से रिलेटेड बात। लेकिन एक बात समझना, इस साल में आपके एग्जाम के लिए जो प्रीवियस है 22-23 है उसमें ऑब्वियसली ये पूछा नहीं जाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी लास्ट ईयर हो चुका है। आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि अगर मान लो कोई भी Trust है वो न्यू Trust है और न्यू Trust अप्लाई कर रहा है ट्वेल्व ए बी के रजिस्ट्रेशन के लिए, तो कब तक करना है? तो यहां पे लॉ मेकर्स बोलता है कि अगर कोई भी नया Trust है और उसको अगर ट्वेल्व ए बी का रजिस्ट्रेशन चाहिए तो ये कब तक करना है पता है? जिस प्रीवियस ईयर के लिए एग्जेम्पशन चाहिए उस प्रीवियस ईयर के स्टार्ट होने से एटलीस्ट वन मंथ पहले एप्लीकेशन करना पड़ेगा। One month before the commencement of the previous year. मतलब जिस प्रीवियस ईयर के लिए एग्जेम्पशन चाहिए, मींस एग्जेम्पशन तो असेसमेंट ईयर में चाहिए रहेगा, बट असेसमेंट ईयर जिस प्रीवियस ईयर के लिए रिलेवेंट है उस प्रीवियस ईयर के स्टार्ट होने से पहले एटलीस्ट वन मंथ पहले है वो एप्लीकेशन करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन। अब एक बात समझना, यहां प्रीवियस ईयर स्टार्ट कब से होगा? क्या फर्स्ट अप्रैल से होगा? आंसर इज नो. बेटा जब भी नया Trust होता है, नया कोई भी आप एक्टिविटी स्टार्ट कर रहे हो, नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, तो उसमें आपको पता है प्रीवियस ईयर स्टार्ट होता है from the date on which that activity is started और new source of income is came into the force. तो जैसे फॉर एन एग्जांपल आज बैठे बैठे मैंने सोचा कि मैं दो तीन महीने बाद एक एक्टिविटी चालू करूंगा, तो एक्टिविटी चालू करूंगा वहां से मेरा प्रीवियस ईयर चालू होगा, तो एटलीस्ट वन मंथ बिफोर है वो मुझे एप्लीकेशन करना पड़ेगा ट्वेल्व ए बी के रजिस्ट्रेशन के लिए। और अगर मैंने एप्लीकेशन कर दिया तो मेरे को रजिस्ट्रेशन देगा कमिश्नर, कब तक देगा पता है? One month from the end of the month in which application was received. जैसे ही कमिश्नर को ऑनलाइन एप्लीकेशन रिसीव होगा उस मंथ के एंड से वन मंथ के अंदर अंदर वो ट्वेल्व ए बी में मुझे रजिस्ट्रेशन दे देगा, बट वो रजिस्ट्रेशन प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन देगा थ्री असेसमेंट ईयर के लिए। थ्री असेसमेंट ईयर के लिए प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन दे देगा। यहां पे प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन देगा, फाइनल रजिस्ट्रेशन नहीं देगा। यहां पे पहले प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन देगा, कितने ईयर के लिए? थ्री असेसमेंट ईयर के लिए प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन दे देगा, और जिस फाइनेंशियल ईयर में आपने एप्लीकेशन किया था वहां से आपको जो है वो एग्जेम्पशन मिलना चालू हो जाएगा। तो देखो यहां से एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहला अगर कोई नया Trust है और नया Trust है वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन चाहता है 12 एबी में, तो एप्लीकेशन कब तक करना है? तो आपका प्रीवियस ईयर स्टार्ट होने से एटलीस्ट वन मंथ बिफोर, जिस प्रीवियस ईयर के लिए आपको इनकम पे एग्जेम्पशन चाहिए ना, प्रीवियस ईयर स्टार्ट होने से एटलीस्ट वन मंथ पहले है वो आपको एप्लीकेशन करना पड़ेगा कमिश्नर को। And guys, commissioner will give you the registration within one month from the end of the month in which application is received by the commissioner and he will give you registration for the three assessment year, और ये प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा। लेकिन सर प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन तो मिल गया, कितने इयर्स के लिए? थ्री असेसमेंट ईयर के लिए। अब सर अपने को फाइनल रजिस्ट्रेशन भी तो चाहिए, तो फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? तो अगर आपको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिल गया, अब आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए जाना पड़ेगा। अब एक चीज समझना, जब आपको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा ना, वहां पे कमिश्नर आपसे कोई भी इंक्वायरी नहीं करेगा, विदाउट इंक्वायरी आपको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन दे देगा। ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन आपको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। अब आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन चाहिए, तो फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन कब तक करना पड़ेगा? तो यहां पे देखिए, फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन का टाइम लिमिट क्या है पता है? कि जैसे ही आपने एक्टिविटी स्टार्ट की, एक्टिविटी स्टार्ट करने की डेट से एग्जैक्टली विद इन सिक्स मंथ, जब आपने एक्टिविटी स्टार्ट की उससे विद इन सिक्स मंथ, और प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन जब आपका एक्सपायर होगा एटलीस्ट उससे सिक्स मंथ पहले, विचएवर इज अर्लियर वाला डेट आएगा, आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन करना है। तो देखो मैंने क्या बोला, फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन कब तक करना है? Trust ने एक्टिविटी स्टार्ट की उस डेट से विद इन सिक्स मंथ, या फिर प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन जब आपका एक्सपायर हो रहा है उससे at least six month before, whichever is earlier, जो पहले वाला डेट आएगा तब तक आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना है। और फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करोगे तो कमिश्नर फाइनल रजिस्ट्रेशन कब तक आपको देगा पता है? Within six month from the end of the month in which application was received by the commissioner. और फाइनल रजिस्ट्रेशन आपको फाइव इयर्स के लिए देगा, बट फाइनल रजिस्ट्रेशन देने से पहले पूरा इंक्वायरी करेगा, वो अपने आप को सेटिस्फाइड करेगा हर चीज के बारे में कि आपकी एक्टिविटी जेन्युइन है या नहीं, आप जो लॉ को कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं, और उसके बाद में फाइनल रजिस्ट्रेशन देगा। और फाइनल रजिस्ट्रेशन आपको फाइव असेसमेंट ईयर के लिए दिया जाएगा। लेकिन एक और चीज बता दूं, यहां फाइव असेसमेंट ईयर कहां से काउंट होगा? जैसे प्रोविजनल थ्री असेसमेंट ईयर के लिए दिया था, तो क्या यहां fresh five year? Answer is no. यहां फाइव असेसमेंट ईयर के लिए आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा, but that five assessment year include that three assessment year. जैसे मान लो हमने क्या किया, असेसमेंट ईयर 23 24 से प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन लिया था, 23, 24, 25, 26 असेसमेंट ईयर तक। तो बेटा अगर जब फाइनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा तो फाइनल रजिस्ट्रेशन में भी असेसमेंट ईयर 23 24 से ही मिलेगा, मतलब जो थ्री इयर्स थे वो इंक्लूड हो जाएंगे और एडिशनल टू इयर्स और। So in simple word I can say that five assessment year के लिए आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, but final registration with inquiry मिलेगा। अब एक और चीज समझना सर, फाइनल रजिस्ट्रेशन हमको मिला है वो तो फाइव ईयर्स के लिए मिला है, अब फाइव इयर्स के बाद में वो एक्सपायर हो जाएगा तो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमको री रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। आंसर इज यस. तो री रजिस्ट्रेशन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि अगर Trust ऑलरेडी पहले रजिस्टर्ड हो चुका है ट्वेल्व एबी में, तो आपको री रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कब करना पड़ेगा पता है कि जो आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो रहा है एटलीस्ट उससे छह महीने पहले, मिस ट्वेल्व एबी का रजिस्ट्रेशन जो एक्सपायर हो रहा है, फाइव ईयर जहां एक्सपायर होंगे असेसमेंट ईयर, वहां जैसे ही एक्सपायर हो रहा है एटलीस्ट सिक्स मंथ पहले आपको क्या करना पड़ेगा, री रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन करना पड़ेगा। और जिस मंथ में एप्लीकेशन कमिश्नर को मिलता है उस मंथ के एंड से विद इन सिक्स मंथ क्या करेगा, वो आपको वापस से री रजिस्टर्ड कर देगा अंडर सेक्शन ट्वेल्व एबी, और वो वापस से फाइव ईयर्स के लिए आपको रजिस्टर्ड कर देगा। उसके बाद पॉइंट नंबर जो है वो फाइव है। फाइव क्या बोलता है कि अगर Trust है वो अपने ऑब्जेक्ट में कोई मॉडिफिकेशन करता है या कोई ऑल्ट्रेशन करता है और उसके ऑब्जेक्ट चेंज हो गए, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है, जिस डेट को आपने मॉडिफिकेशन किया, आपने चेंज किया, उस डेट से थर्टी डेज के अंदर अंदर आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। और जैसे ही आपकी एप्लीकेशन रिसीव हो जाती है कमिश्नर को within six month from the end of the month in which application is received, commissioner आपको री रजिस्ट्रेशन देगा यहां पे, और बेटा वो फाइव ईयर्स के लिए होगा और वो विथ इंक्वायरी होगा। क्या होगा, विथ इंक्वायरी होगा। यहां पे पॉइंट नंबर सिक्स है, उसको अभी के लिए आप छोड़ दीजिए, आपको समझ में नहीं आएगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे मैंने एग्जांपल वगैरह दे रखा है। अब एक और चीज समझना सर, क्वेश्चन यहां पे आता है ये प्रोसीजर कैसे रहेगा ट्वेल्व एबी का। तो ट्वेल्व एबी का प्रोसीजर क्या बोलता है कि सबसे पहली चीज तो ये है कि जैसे जो पॉइंट नंबर वन था ना, उसमें क्या था, ये आपका ट्रांजिशन प्रोविजन ट्वेल्व डबल ए से ट्वेल्व एबी, उसमें इंक्वायरी वगैरह नहीं करेगा, वो सीधा आपको फाइव ईयर्स के लिए रजिस्ट्रेशन दे देगा। उसके बाद में प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के लिए जाओगे तो भी आपका विदाउट इंक्वायरी आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन आपको थ्री असेसमेंट ईयर के लिए दे दिया जाएगा। लेकिन बाकी केसेस में क्या होगा पता है, बाकी केसेस में जब भी आप फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए जाओगे या मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन के केस में या फिर फाइव इयर्स के बाद में आप रजिस्ट्रेशन के लिए जाओगे, तो उस पर्टिकुलर केस में सीआईटी पीसीआईटी है वो जैसे ही आपकी एप्लीकेशन उसको रिसीव होती है वो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मंगवाएगा, वो आपसे इंफॉर्मेशन मंगवाएगा, वो अपने आप को सेटिस्फाई करेगा कि आपका Trust है वो जेन्युइन है या नहीं, उसकी एक्टिविटी है वो जेन्युइन है या नहीं, वो कंप्लायंस कर रहे हैं किसी दूसरे लॉ के रिक्वायरमेंट का या नहीं, वो देखेंगे कि फेमा को कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं, दूसरे लॉ जीएसटी को कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं, और वो सब करने के बाद में ही वो क्या करेगा, आपको रजिस्ट्रेशन देगा या फिर रजिस्ट्रेशन देने से मना कर देगा। लेकिन एक और चीज समझना, यहां पे रजिस्ट्रेशन है वो देगा या रजिस्ट्रेशन देने से मना कर देगा, लेकिन रजिस्ट्रेशन देने से अगर मना कर रहा है तो उस पर्टिकुलर केस में अगर पहले प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन दिया हुआ है तो उसको वो क्या करेगा, कैंसिल भी कर देगा। अब एक और बात समझना, यहां पे एक अमेंडमेंट आया, वो इसी साल से आया है और इस साल से ये अमेंडमेंट क्या आया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग अमेंडमेंट है। अब एक बात समझना, ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर मान लो Trust का रजिस्ट्रेशन दे दिया, कोई Trust है वो रजिस्टर्ड है, Trust है वो Trust क्या है, रजिस्टर्ड है, लेकिन Trust ने कोई स्पेसिफाइड वायलेशन कर दिया। अब आप बोलोगे स्पेसिफाइड वायलेशन क्या होता है? स्पेसिफाइड वायलेशन क्या होता है? Trust ने कोई स्पेसिफाइड वायलेशन कर दिया और स्पेसिफाइड वायलेशन का मतलब यहां पे पांच छह वायलेशन दे रहे हैं और ये पांच छह वायलेशन आपके स्पेसिफाइड वायलेशन माने जाएंगे। सबसे पहला वायलेशन क्या है कि अगर मान लो Trust ने जो अपनी इनकम यूज की वो किसी अदर ऑब्जेक्ट के लिए कर दी, Trust का ऑब्जेक्ट था वो मान लो चैरिटेबल था, Trust ने अपना जो इनकम यूज कर रहा है वो किसी और ऑब्जेक्ट के लिए कर रहा है, या फिर Trust ने क्या किया कि Trust का बिजनेस है, Trust ने कोई ऐसा बिजनेस किया जो इंसिडेंटल नहीं है उसके मेन ऑब्जेक्ट से, या फिर इंसिडेंटल है लेकिन उसने सेपरेट बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनाई। तो दूसरा क्या कि Trust कोई ऐसा बिजनेस कर रहा है जो उसके इंसिडेंटल नहीं है, या फिर इंसिडेंटल है बट उसने separate books of accounts maintain नहीं की है, या फिर Trust जो है वो किसी प्राइवेट रिलीजियस पर्पस के काम कर रहा है। प्राइवेट रिलीजियस पर्पस, जैसे मैं, मेरे मम्मी और मेरे घर वाले वही भगवान के दर्शन करेंगे और किसी को करने नहीं देंगे। या फिर कोई Trust ऐसा है जिसका ऑब्जेक्टिव इन्होंने बना दिया किसी पर्टिकुलर कास्ट, कम्युनिटी या रिलीजन के लिए ही काम कर रहा है। या कोई Trust है वो Trust की एक्टिविटी जेन्युइन नहीं है करके, जेन्युइन नहीं एक्टिविटी उसकी जेन्युइन नहीं रही एक्टिविटी करके, ठीक है, not in accordance and condition, जिसके अकॉर्डिंग उसको रजिस्ट्रेशन दिया था उसके अकॉर्डिंगली काम नहीं कर रहा है, या फिर Trust किसी और लॉ को कंप्लाई नहीं कर रहा है, जैसे फेमा को वगैरह कंप्लाई नहीं कर रहा है, ये पता चलता है कमिश्नर को। तो देखिए यहां समझने की कोशिश करना, अगर Trust का कोई स्पेसिफाइड वायलेशन हो जाता है, अब आप स्पेसिफाइड वायलेशन का मतलब क्या होता है, पहला वायलेशन अगर उन्होंने किसी अदर ऑब्जेक्ट के लिए खर्चा किया, दूसरा क्या कि अगर उन्होंने कोई भी ऐसा बिजनेस किया जो incidental to attainment of main objective of trust नहीं है, या फिर इंसिडेंटल है बट उसके लिए सेपरेट बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनाया है। Trust किसी प्राइवेट रिलीजियस पर्पस के लिए काम कर रहा है, किसी स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन के लिए काम कर रहा है, Trust का जो क्या बोलते हैं जो Trust है उसकी एक्टिविटी जेन्युइन रही नहीं, या फिर Trust जो है वो किसी अदर लॉ को कंप्लाई नहीं कर रहा है और ये फाइनल हो गया कि अदर लॉ को वो कंप्लाई नहीं कर रहा है, तो वो स्पेसिफाइड वायलेशन माना जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ये आता है सर ये कैसे पता चला कि स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है? तो स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है ये कैसे पता चला? या तो सीआईटी पीसीआईटी को खुद को ही पता चल गया, सीआईटी पीसीआईटी जो है, CIT PCIT commissioner of income tax और principal commissioner of income tax, उसको खुद को पता चला कि Trust का कुछ स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है। या फिर असेसिंग ऑफिसर जब असेसमेंट कर रहा था तो असेसिंग ऑफिसर को पता चला कि ओ यहां Trust ने कुछ ना कुछ गड़बड़ किया है, और असेसिंग ऑफिसर ने रेफर किया है केस कमिश्नर को कि देखो ना यार इसने स्पेसिफाइड वायलेशन किया है। या फिर सीबीडीटी की कोई रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी है और वो रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी में Trust पकड़ा गया कि Trust ने ऐसा कुछ गलत किया है, स्पेसिफाइड वायलेशन किया है। तो स्पेसिफाइड वायलेशन किया है अगर ऐसा पता चला सीआईटी पीसीआईटी को, तो सीआईटी पीसीआईटी सबसे पहले क्या करेगा पता है, वो Trust से कुछ डॉक्यूमेंट या इंफॉर्मेशन मंगाएगा और कुछ इंक्वायरी करेगा, जो भी सीआईटी पीसीआईटी को लगेगा वो इंक्वायरी करेगा, उसको देखना तो पड़ेगा ना कि भैया इसने स्पेसिफाइड वायलेशन सच में किया है या नहीं। तो call for document and information as well as the make such inquiry as necessary by the CIT PCIT. उसके बाद वो अपने आप को सेटिस्फाई करेगा कि भैया इसने स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है या नहीं हुआ है, स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है या नहीं हुआ है। अगर स्पेसिफाइड वायलेशन हुआ है तो वो एक ऑर्डर पास करेगा और उस Trust का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा।
यहां कमिश्नर एक ऑर्डर पास करेगा और Trust का रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल कर देगा, बट कैंसिल करने से पहले एक बार उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दे देगा और भैया उस previous year and future previous year के लिए वो उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा। या फिर वो ऑर्डर पास करेगा कि नहीं नहीं स्पेसिफाइड वायलेशन नहीं हुआ है, तो ऑर्डर पास करेगा refusing to cancel the registration के नहीं नहीं रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं होना चाहिए, और उसका भी ऑर्डर पास करेगा कि no no refusing the cancel the registration, कोई स्पेसिफाइड वायलेशन नहीं हुआ है। एंड बेटा ये क्या करेगा, ऑर्डर पास कब तक करना पड़ेगा करके, ठीक है, order shall be passed within six month from the end of the quarter in which the first notice is issued by the CIT PCIT calling for any documents और इंफॉर्मेशन और मेकिंग एनी इंक्वायरी। मतलब जिस क्वार्टर में उसने इंफॉर्मेशन आपसे मांगा था, Trust से मांगा था, डॉक्यूमेंट मांगा था, कुछ इंक्वायरी की थी, उस क्वार्टर के एंड से विद इन सिक्स मंथ है वो ऑर्डर पास करेगा, आइदर कैंसलिंग द रजिस्ट्रेशन और order pass for the refuse to cancel the registration, और उस ऑर्डर का कॉपी वो किसको भेजेगा, एओ को भेजेगा, एज वेल एज द उस Trust को भेज देगा। You got my point और not? Yes. So this is one amendment made by the finance act 2022 that is related to the specified violation. अब एक बात समझना, एक सेक्शन होती है थर्टीन वन करके, और थर्टीन वन क्या बोलती है बताए कि कोई भी Trust है, चार केसेस में उसको Trust को एग्जेम्पशन इलेवन ट्वेल्व का नहीं मिलेगा। कौन कौन से केसेस में? पहला तो अगर कोई Trust है वो स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन के लिए काम कर रहा है, या कोई Trust है वो प्राइवेट रिलीजियस पर्पस के लिए काम कर रहा है, और ये दो केसेस में तो मैंने अभी बताया वो स्पेसिफाइड वायलेशन भी माना जाएगा, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा। तीसरा क्या है, Trust है वो Trust का पैसा या Trust का कोई भी असेट है वो Trust के रिलेटिव के लिए काम आ रहा है। Trust के रिलेटिव का मतलब होता है जो ट्रस्टी है, फाउंडर है, ऑथर है, जो Trust के एकदम खास लोग हैं उनके लिए अगर Trust का पैसा या असेट यूज हो रही है तो उस पर्टिकुलर केस में एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। और चौथा, Trust का जितना भी पैसा है ना वो पैसा इलेवन फाइव में जमा कराना पड़ेगा, अगर आपने जितना जमा नहीं कराया तो उस पर आपको कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। तो देखो मैंने क्या बोला, यहां चार केसेस, कौन कौन से चार केसेस जहां पे इलेवन ट्वेल्व का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। Trust अगर स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन के लिए काम कर रहा है, लेकिन एक बात समझना, अगर स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन का मतलब होता है हिंदू मुस्लिम वगैरह है सब करके, ठीक है, लेकिन अगर मान लो कोई Trust है वो गर्ल चाइल्ड के लिए काम कर रहा है या फिर फीमेल्स के लिए काम कर रहा है, विडोज के लिए काम कर रहा है करके, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर या बैकवर्ड क्लास के लिए काम कर रहा है तो वो स्पेसिफिक कास्ट कम्युनिटी रिलीजन नहीं माना जाएगा। तो मैंने क्या बोला, अगर trust specific caste community religion के लिए काम कर रहा है या फिर प्राइवेट रिलीजियस पर्पज के लिए है, Trust का पैसा Trust के रिलेटिव्स के काम आ रहा है या असेट है वो रिलेटिव्स के काम आ रही है, या फिर Trust का पैसा है वो इलेवन फाइव में जमा नहीं कराया, बट Trust का रिलेटिव कौन कौन माना जाएगा? तो देखो Trust का रिलेटिव माना जाता है सबसे पहला फाउंडर या ऑथर ऑफ द Trust. जो Trust का ऑथर है, Trust का फाउंडर है, वो Trust का रिलेटिव माना जाएगा। दूसरा, Person made the donation of more than fifty thousand in a previous year, means ऐसा पर्सन जिसने सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूशन किया है Trust को, मींस पचास हजार से ज्यादा का डोनेशन दिया है, तो वो वाला पर्सन भी Trust का रिलेटिव माना जाएगा। तीसरा, अगर कोई फाउंडर, ऑथर या सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर एचयूएफ है तो वो जितने भी एचयूएफ के मेंबर रहेंगे ना, वो एचयूएफ के मेंबर जो है वो Trust के रिलेटिव माने जाएंगे। चौथा, जो भी ट्रस्टी है, मैनेजर है, किसी भी नाम से जाना जाए, वो Trust का रिलेटिव माना जाएगा। उसके बाद में बेटा ये जितने भी ऊपर लोगों की बात की है, इनके जो रिलेटिव है, और रिलेटिव का मतलब फिफ्टी सिक्स टू टेन जो अपन ने अदर सोर्सेज में वो चार्ट पढ़ा था ना, झाड़का पढ़ा था ना, वो वाला करके, ठीक है, तो वो रिलेटिव जितने भी है वो भी Trust के रिलेटिव माने जाएंगे। और ऊपर जितने भी लोगों का जिक्र हो रहा है करके, ठीक है, जितने भी लोगों का जिक्र हो रहा है, इन्होंने अगर किसी कंसर्न में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होल्ड किया है, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब होता है ट्वेंटी परसेंट और मोर पीएसआर और इक्विटी शेयर होल्डिंग, तो वो जो कंसर्न है वो भी इनके लिए क्या माना जाएगा, Trust के लिए रिलेटिव माना जाएगा। अब एक और चीज समझना, इसमें क्या होता है, ये जो लास्ट दो पॉइंट है that is income of trust अगर यूज हो रही है स्पेसिफाइड पर्सन के लिए या कुछ पैसा आपने इलेवन फाइव में जमा नहीं कराया, तो इसमें जितना यूज हुआ ना सिर्फ उतना टैक्सेबल हो जाएगा, बाकी वाले पे एग्जेम्पशन मिल जाएगी, बट जितना यूज हुआ है स्पेसिफाइड पर्सन के लिए उतना टैक्सेबल होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा वन वन फाइव बीबीआई सेक्शन में अमेंडमेंट किया और उसमें बोला हुआ है कि वन वन फाइव बीबीआई में टैक्सेबल हो जाएगा एट द रेट थर्टी परसेंट. अब जैसे यहाँ पे एजुकेशनल फैसिलिटी या फिर मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है ट्रस्टी वगैरह को, तो जितने का बेनिफिट दिया जाता है उतना बेनिफिट जो है वो टैक्सेबल हो जाएगा अंडर सेक्शन वन वन फाइव बीबीआई। उसके बाद में एक सेक्शन हुआ करती है इलेवन वन ए। इलेवन वन ए क्या बोलती है कि अगर कोई भी Trust है, वो Trust ने कोई कैपिटल असेट बेचा तो क्वेश्चन ही आता है कैपिटल गेन हुआ, तो कैपिटल गेन के सामने भी एग्जेम्पशन मिलेगा या नहीं। तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि हाँ कैपिटल गेन के सामने भी एग्जेम्पशन मिल जाएगा अगर वो Trust क्या करता है, कोई दूसरा कैपिटल असेट खरीद लेता है। Trust क्या करता है, वो दूसरा कैपिटल असेट खरीद लेता है, तो कैपिटल असेट के सामने भी एग्जेम्पशन मिल जाएगा। लेकिन यहां पे एग्जेम्पशन कैपिटल गेन के सामने कितना मिलेगा पता है कि अगर पुराने का नेट कंसिडरेशन था, वो नेट कंसिडरेशन का पूरा यूटिलाइज हो गया, नेट कंसिडरेशन पूरा यूटिलाइज हो गया तो कैपिटल गेन पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन नेट कंसिडरेशन पूरा यूटिलाइज नहीं हुआ तो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट होगा as per one formula. And वो फॉर्मूला क्या होगा पता है, cost of new asset minus cost of old asset, cost of new asset minus cost of old asset, जितना भी डिफरेंस रहेगा वो डिफरेंस वाला आएगा उतना कैपिटल गेन एग्जेम्पशन मिल जाएगा। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर five fourteen and nineteen in the compiler आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो मैंने क्या बोला, देखो अगर कोई भी कैपिटल असेट बेचा, उसके सामने उस साल में कोई कैपिटल असेट खरीदा तो यहां पे कैपिटल गेन में एग्जेम्पशन मिलेगा। बट एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, अगर नेट कंसिडरेशन पूरा यूटिलाइज किया तो कैपिटल गेन पूरा एग्जेम्प्ट, और नेट कंसिडरेशन पूरा यूटिलाइज नहीं किया तो cost of new asset minus cost of old asset है उतने का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। और कैपिटल गेन के सामने भी फिफ्टीन परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा और उसके बाद में आप कैपिटल गेन में से एग्जेम्पशन ले लोगे। एक सेक्शन आई है वन वन फाइव बीबीआई, इसी साल से आई है और न्यू सेक्शन है, समझने की कोशिश करना। ये सेक्शन ये बोलती है ये सेक्शन ये बोलती है कि बेटा कुछ इनकम ऐसी है ना वो सीधा फ्लैट थर्टी परसेंट से टैक्सेबल हो जाएगी। सर कौन कौन सी इनकम थर्टी परसेंट से टैक्सेबल हो जाएगी? तो सबसे पहला तो अगर मान लो आपने जैसे 15% एक्यूमुलेट कर सकते हो, सेट असाइड कर सकते हो, उससे ज्यादा एक्यूमुलेट कर दिया जो लॉ अलाउ ही नहीं करता, तो लॉ अलाउ ही नहीं करता, उससे ज्यादा अगर आपने एक्यूमुलेट कर दिया और किसी प्रोविजन में ऐसा अलाउ नहीं है, तो जितना आपने एक्यूमुलेट ज्यादा किया है वो सीधा 30% से टैक्सेबल हो जाएगा। दूसरा मैंने आपको बताया था सेक्शन 11(1 में, you know that 11(1 की एक्सप्लेनेशन नंबर 1 बता रहा था, वहां पे मैं आपको बता रहा था कि भैया जिस ईयर में आपको जैसे कोई इनकम है वो आपको मिली ही नहीं है, तो आप ये वादा करते हो ना जिस ईयर में मिलेगा उस ईयर या उसके अगले साल मैं एक्चुअली अप्लाइड कर दूंगा, तो current year deem to be applied मानी जाती है, तो जिस ईयर में आपको मिलेगा उसके अगले साल उसको एक्चुअली अप्लाइड नहीं किया तो वो 30% से टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद 11(3, 11(3 क्या था, वो 5 ईयर्स के लिए आप एक्यूमुलेट करते हो और मान लो 5 ईयर में आपने एक्चुअली उसको अप्लाइड नहीं किया स्पेसिफिक पर्पस के लिए, तो फिफ्थ ईयर की इनकम बन जाएगी। उसके बाद में अगर मान लो कोई भी असेट है या इनकम है वो किसी रिलेटिव के लिए यूज किया, तो रिलेटिव के लिए यूज किया वो सीधा 30% से टैक्सेबल हो जाएगा। एंड अगर कोई पैसा 11(5 में आपने जमा नहीं कराया जो कि कराना चाहिए था, तो वो आपका 30% से टैक्सेबल हो जाएगा। और बेटा अगर आपने कोई भी इनकम इंडिया के बाहर किसी पर्पज के लिए यूज की, देखो हर बार मैं बोलता हूं income applied for the charitable और रिलीजियस पर्पस इन इंडिया होना चाहिए। अगर मान लो आपको कोई इनकम हुई थी 50 करोड़ की और 50 करोड़ की इनकम में से आपने क्या किया, 5 करोड़ की इनकम है वो इंडिया के बाहर, जैसे नेपाल में मान लो बाढ़ पीड़ितों के लिए आपने यूज कर ली, तो इंडिया के बाहर अगर कहीं पे यूज किया तो उस पर्टिकुलर केस में वो सीधा आपका 30% की रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और सेक्शन आती है 13(10। 13(10 बहुत ही प्यारी सेक्शन है, बड़ी सिंपल सी सेक्शन है। ये सेक्शन ये बोलती है कि बहुत बार ऐसा होता है जब Trust को 11(12 की एग्जेम्पशन नहीं मिलती, 11(12 की एग्जेम्पशन नहीं मिलती कहां कहां पे, जैसे मैं आपको बताऊं, मैंने आपको सबसे पहले बताया था चैरिटेबल पर्पस का मतलब क्या था, relief of poor, yoga, medical, medical, उसके बाद में एजुकेशन, उसके बाद preservation of historical places, monument, preservation of the forest, wild life वगैरह। उसके बाद एक और पॉइंट था that is the any other objective of general public utility. But आपको पता है any other objective of general public utility में आपका बिजनेस का रिसिप्ट 20% ऑफ टोटल रिसिप्ट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। बट अगर 20% से ज्यादा हो गया तो क्या होगा? तो यहां पे लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर मान लो आपका कमर्शियल रिसिप्ट है वो 20% से ज्यादा हो गया ग्रॉस रिसिप्ट का in case of advancement of any other objective of general public utility. अब एक बात समझना, मैंने आपको 12(1 में एक और चीज बताई, 12A में एक और चीज बताई थी कि Trust को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ती है, उसकी ऑडिट करानी पड़ती है, रिटर्न टाइम पे फाइल करना पड़ता है। अब मान लो Trust ने कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो मेंटेन ही नहीं की, या फिर बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन की बट उसकी ऑडिट नहीं कराई, या Trust ने अपना रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया, तो उनको एग्जेम्पशन तो नहीं मिलेगी। तो ये चार केसेस है जहां एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। कौन कौन से केसेस में? पहला कि अगर कमर्शियल रिसिप्ट 20% से ज्यादा हो जाती है टोटल रिसिप्ट का। दूसरा केस क्या, अगर Trust ने बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनाई। तीसरा, बुक्स ऑफ अकाउंट्स की ऑडिट नहीं कराई। चौथा क्या है, अगर उसने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया, तो सर इनकम पे एग्जेम्पशन वगैरह तो नहीं मिलेगी, बट इनकम निकालेंगे कैसे? तो इन्होंने बोला कि इनकम निकालेंगे कैसे निकालेंगे कि आप एक काम करिए, सबसे पहले Trust की जो टोटल ग्रॉस रिसिप्ट है वो ले लीजिए, उसमें से जितने भी रेवेन्यू नेचर के खर्चे हैं वो लेस कर दीजिए।
रेवेन्यू नेचर के खर्चे वो लेस कर दीजिए और जो बचेगा उस पर Trust को टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखना, यहां कैपिटल खर्चे जो करोगे वो अलाउ नहीं होंगे, रेवेन्यू नेचर के खर्चे है और वो भी इंडिया में जो किए, रेवेन्यू नेचर के खर्चे जो इंडिया में किए वो लेस कर दीजिए और जो बचेगा उस पर Trust को टैक्स पे करना पड़ेगा। यहां पे कोई भी एग्जेम्पशन 11 12 वगैरह नहीं मिलेगा। जो भी gross receipt minus revenue and nature के खर्चे लेस करेंगे, बट रेवेन्यू नेचर के खर्चे जो इंडिया में इंकर किए वो ही लेस करने को मिलेंगे। लेकिन इसमें एक और है कि कुछ खर्चे आपको लेस नहीं कर सकते। पहला, अगर आपने कोई खर्चा कॉर्पस फंड में से पैसा निकाल के किया तो वो आपका खर्चा नहीं माना जाएगा। दूसरा, अगर आपने मान लो लोन और बोरोइंग से कोई खर्चा किया वो खर्चा नहीं लेस होगा करके। तीसरा, आप डेप्रीशिएशन लेस नहीं कर सकते अगर असेट की एक्चुअल कॉस्ट पहले अप्लाइड में ले चुके हो। और चौथा, अगर कोई एक्सपेंडिचर है, आप किसी को डोनेशन देते हो, किसी को कंट्रीब्यूशन करते हो, किसी अदर Trust को, किसी भी पर्सन को, वो आपके खर्चे में नहीं आएगा। तो मैं देखो आप क्या कर सकते हो, पहले ग्रॉस रिसिप्ट ले लीजिए माइनस जितने भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो लेस कर दीजिए, लेकिन चार खर्चे आपको अलाउ नहीं होंगे। कौन कौन से? अगर आपने मान लो कॉर्पस फंड से कुछ विड्रॉ करके और खर्चा किया तो वो खर्चे में नहीं आएगा। दूसरा, आपने लोन बोरोइंग से कोई खर्चा किया उसको आप एक्सपेंडिचर में नहीं लोगे। तीसरा, अगर मान लो डेप्रीशिएशन है वो आपको अलाउ नहीं होगा। और चौथा, अगर आप किसी दूसरे Trust को डोनेट करते हो या कंट्रीब्यूट वगैरह करते हो तो वो तुम्हारे खर्चे में नहीं आएगा। You got my point और नॉट? यस। 1310 पे मैंने क्वेश्चन भी ले रखा है कंपाइलर में। एक और चीज समझना है, यहाँ पे खर्चे अलाउ होंगे रेवेन्यू नेचर के, बट यहाँ पे भी आपको section 40A3, 40A3A and 40A clause clause number 40 clause number A sub clause 1A है, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। जैसा पीजीबीपी में था वैसे आपको फॉलो करना पड़ेगा। और एक और चीज समझना, यहां पे बेटा इनकम कैलकुलेट करने के लिए भैया यहाँ पे जो बोला हुआ है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वही आपके लेस होंगे। अब एक और चीज समझना, किसी और खर्चे का आपको अलाउ नहीं होगा, एज वेल एज कोई पुराने लॉसेस वगैरह है वो आप यहाँ पे सेट ऑफ नहीं कर सकते, यहाँ पे आपका और कोई भी अलाउ नहीं होगा करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में एक कॉन्सेप्ट आता है एनोनिमस डोनेशन। एनोनिमस डोनेशन का मतलब अज्ञात दान या गुप्त दान। अब एक बात समझना, एनोनिमस डोनेशन जब भी आपको मिलता है तो एनोनिमस डोनेशन का क्या होगा, तो देखो दो चीजें। पहली चीज तो अगर एनोनिमस डोनेशन है ना वो किसी रिलीजियस Trust को मिला, जैसे मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा है उसको अगर मिला तो एनोनिमस डोनेशन है ना रिलीजियस Trust को मिला तो वो 11 12 में जाएगा, मींस वो आपका नॉर्मल डोनेशन ही माना जाएगा और नॉर्मल डोनेशन माना जाएगा 15% स्टैंड डिडक्शन लीजिए, 85% अप्लाइड वगैरह वही करना है। लेकिन अगर एनोनिमस डोनेशन किसी चैरिटेबल Trust को मिल जाता है तो चैरिटेबल Trust के केस में यहाँ पे 30% से टैक्सेबल होता है। या फिर अगर कोई Trust ऐसा है जो चैरिटेबल रिलीजियस दोनों है और चैरिटेबल रिलीजियस दोनों है तो उसको अगर स्कूल के टूवर्ड्स कोई भी एनोनिमस डोनेशन मिला है या हॉस्पिटल के टूवर्ड्स कोई एनोनिमस डोनेशन मिला है तो वो यहां पे आएगा और उस पर 30% की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखो एनोनिमस डोनेशन जब भी मिलता है किसी चैरिटेबल Trust को या फिर चैरिटेबल रिलीजियस दोनों है लेकिन उसको हॉस्पिटल या स्कूल के टूवर्ड्स मिला है, तो उस पर्टिकुलर केस में आप एक काम करिए, टोटल एनोनिमस डोनेशन पहले ले लीजिए, जो भी एनोनिमस डोनेशन है वो ले लीजिए, उसमें से आपका कुछ जेन्युइन पार्ट लेस हो जाएगा। कितना लेस होगा? 5% ऑफ टोटल डोनेशन। बट यहां टोटल डोनेशन लेते टाइम आपको कॉर्पस डोनेशन भी लेना है, गवर्नमेंट ग्रांट भी लेना है, नॉर्मल डोनेशन भी लेना है, टोटल डोनेशन का 5% और 1 लाख which ever is higher है उतना आप लेस कर दीजिए और बाकी वाला एनोनिमस डोनेशन है वो आपका 30% से टैक्सेबल हो जाएगा। बट क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सर ये जो लेस कर रहे हैं 5% ऑफ टोटल डोनेशन और 1 लाख, क्या ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा? नहीं, ये टैक्सेबल होगा, बट इसको आप नॉर्मल स्टेटमेंट में जाके ऊपर ऐड करोगे और इस पर फिर आप 15% का स्टैंडर्ड डिडक्शन वगैरह भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है करके, ठीक है। चलिए उसके बाद मैंने यहां अदर वर्ड्स में दे रखा है, इससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा। चलिए अब एक और कंसेप्ट आता है, दैट इज द 1023C। अब ये 1023C क्या है पता है कि जो बड़ी बड़ी हॉस्पिटल्स रहती है, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज रहती है, वो लोग क्या करते हैं 11 12 में एग्जेम्पशन नहीं लेते, वो 1023C में लेते हैं और उनके लिए रजिस्ट्रेशन है वो 12AB में नहीं होता, वो रजिस्ट्रेशन 1023C में कराते हैं। अब इसको समझने के लिए हम एक काम करते हैं, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये बोलता है कि अगर कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, अगर कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट स्कूल से करके, अब गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट स्कूल किसको बोलेंगे, जिसमें टोटल उनकी जो रिसिट है उसमें गवर्नमेंट ग्रांट है वो 50% से ज्यादा है, मींस उनकी टोटल रिसिट में गवर्नमेंट ग्रांट अगर 50% से ज्यादा है तो उसको अपन गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट स्कूल बोलेंगे। एक बात बताऊं, इनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल है as well as the government schools है तो उनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है, उनका मेन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए एजुकेशन एंड मेडिकल, और इनको रजिस्ट्रेशन के लिए भी जरूरत नहीं है, नो नीड फॉर रजिस्ट्रेशन, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए, उनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। दूसरा क्या बोलता है कि अगर कोई छोटे छोटे यूनिवर्सिटीज है या छोटे छोटे educational इंस्टीट्यूशन है, छोटे छोटे हॉस्पिटल है, छोटे छोटे का मतलब क्या, छोटे छोटे का मतलब जिनका एनुअल रिसिट है वो 5 करोड़ से ज्यादा नहीं है, मींस इनकी जो एनुअल ग्रॉस रिसिट है वो 5 करोड़ से ज्यादा नहीं है और इनका main purpose education and medical है, तो मैं बताऊं इनकी इनकम भी एग्जेम्प्ट है, इनको भी कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए, there is no need of any registration, 100% income is exempt. तो मैंने क्या बोला, देखो पहला तो गवर्नमेंट स्कूल गवर्नमेंट हॉस्पिटल उनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए। दूसरा गवर्नमेंट छोड़ दीजिए, छोटे छोटे स्कूल, छोटे छोटे हॉस्पिटल, छोटे छोटे यूनिवर्सिटियां जिनकी टोटल ग्रॉस रिसिट साल की 5 करोड़ से ज्यादा नहीं है, उनकी इनकम भी पूरी एग्जेम्प्ट है, उनका मेन ऑब्जेक्टिव एजुकेशन मेडिकल होना चाहिए, इनको भी कोई रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए। लेकिन एक बात समझना, जैसे मान लो एक इंस्टीट्यूशन है जिसका हॉस्पिटल भी है as well as the school भी है, हॉस्पिटल का ग्रॉस रिसिट है वो 3 करोड़ है, स्कूल का gross receipt 3 crore but PAN number 1 है। तो क्वेश्चन ये आता है क्या इसको ये वाला एग्जेम्पशन मिलेगा? आंसर इज नो, बिकॉज यहां पे 5 करोड़ का लिमिट देखते टाइम हॉस्पिटल और educational इंस्टीट्यूशन वगैरह जितने भी उसकी एग्रीगेट देखी जाएगी और aggregate should be up to 5 crore तो ही एग्जेम्पशन मिलेगा इस पर्टिकुलर केस में, अदरवाइज इसमें एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। अब एक और चीज समझना, तीसरे पॉइंट पे आता है कि अगर मान लो कोई भी हॉस्पिटल या educational इंस्टीट्यूशन है जो ऊपर दोनों में कवर नहीं होता, ना तो वो गवर्नमेंट वाला है ना ही वो छोटा छोटा है, छोटा छोटा होता तो एग्जेम्प्ट हो जाता, गवर्नमेंट होता तो पूरा एग्जेम्प्ट होता, इसमें तो रजिस्ट्रेशन की भी जरूरत नहीं। अगर वो इसमें कवर नहीं होता, जैसे टाटा मेमोरियल है करके, ठीक है, या कोकिलाबाई धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल है, तो ये हॉस्पिटल्स है उनकी ग्रॉस रिसिप्ट 5 करोड़ से ज्यादा है और इनका बट मेन ऑब्जेक्टिव है वो मेडिकल या एजुकेशन है। तो उस पर्टिकुलर केस में इनको क्या करना पड़ता है पता है? तीसरा पॉइंट ये बोलता है कि इनको सीआईटी पीसीआईटी से अप्रूवल लेना पड़ेगा, इनको सीआईटी पीसीआईटी से अप्रूवल लेना पड़ेगा और अप्रूवल लेने के बाद इनका रजिस्ट्रेशन होगा और रजिस्ट्रेशन होता है under section 1023C clause number 6 clause number 4 5 6 and 6 A। तो ये सेक्शन है, इन सेक्शन में रजिस्ट्रेशन होता है। अब आप बोलोगे सर रजिस्ट्रेशन होगा तो फिर इनको एग्जेम्पशन कैसे मिलेगा, क्योंकि ऊपर दो को तो आप बोल रहे थे पूरा इनकम एग्जेम्प्ट है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, लेकिन इनको एग्जेम्पशन कैसे मिलेगा पता है? 11 12 वाला। जैसा ये जो बड़े बड़े हॉस्पिटल है, बड़े बड़े educational इंस्टीट्यूशन है, इनको वो 15%, 85% और जितना हमने पढ़ा ना सेक्शन 11 12 13 में, सेक्शन 11 12 13 115 बीबीसी 115 बीबीआई और ये सब सेक्शन यहां पे लग जाएगी इस लास्ट वाले के लिए, पॉइंट नंबर 3 के लिए। तो पॉइंट नंबर 3 के लिए तो कुल मिला के मैं एक बात बताऊं, आज की डेट में जो है ये बड़े बड़े हॉस्पिटल, बड़े बड़े यूनिवर्सिटी, बड़े बड़े कॉलेज है, उनको 1023 सी में एग्जेम्पशन चाहिए क्लॉज नंबर 4, 5, 6 और 6 ए में, तो उनको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, अप्रूवल लेना पड़ेगा और उनको एग्जेम्पशन कैसा मिलेगा, जैसे चैरिटेबल रिलीजियस Trust को मिल रहा था, मींस 15% करिए, 85% करिए, उसमें से अप्लाइड करिए, जैसा अपन कर रहे थे ना, जो हमने अभी तक सीखा वो ऐसा का ऐसा लग जाएगा इस लास्ट वाले पर्सन के केस में, दैट इज पॉइंट नंबर 3 के केस में। ये जो पॉइंट नंबर 3 है उस पॉइंट नंबर 3 के केस में ऐसा लग जाएगा। You got my point और not? Yes. You understood my point और नॉट? यस। समझ में आया? यस। और यहां पे देखो एप्लीकेशन कैसे करना है, सेम वैसा का वैसा जैसा मैंने वहां पे बताया था, तो सेम वैसा का वैसा जहां जैसा मैंने वहां पे बताया था वैसे ही आपको एप्लीकेशन करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे दो केस लॉ है, एक तो क्वींस educational सोसाइटी और एक सेंट पीटर्स educational सोसाइटी, दोनों ही case law similar case law है। सबसे पहला केस लॉ है क्वींस educational सोसाइटी। इसमें क्या हुआ कि अगर मान लो एक छोटी छोटी स्कूल थी, छोटा छोटा स्कूल था, और वो स्कूल ने क्या किया पता है तुमको, उसका मेन ऑब्जेक्टिव था वो ऑब्जेक्टिव एजुकेशन था, बट उनका प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट हो गया करके, ठीक है। तो असेसिंग ऑफिसर बोलता है कि जब प्रॉफिट हुआ है तो मैं तो एग्जेम्पशन नहीं दूंगा, क्योंकि इसमें लिखा हुआ था प्रॉफिट पर्पस के लिए नहीं होना चाहिए। जो छोटे छोटे स्कूल्स थे, छोटे छोटे हॉस्पिटल थे, यहाँ हर जगह लिखा हुआ था करके, ठीक है, कि यहाँ educational और मेडिकल पर्पस के लिए होने चाहिए and not for the profit purpose. तो यहाँ प्रॉफिट कैसे हो गया? तो यहाँ पे असेसी बोलता है प्रॉफिट हुआ है, हमारा पर्पस प्रॉफिट नहीं था, बट हम कुछ फीस चार्ज करते हैं उसकी वजह से प्रॉफिट हुआ, तो इंसिडेंटल प्रॉफिट हुआ है, हमारा ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट नहीं है, हमको एग्जेम्पशन मिलनी चाहिए। और यहां सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यस एग्जेम्पशन मिलनी चाहिए, because for the purpose of profit होना और प्रॉफिट होना इंसिडेंटली दोनों में फर्क है। To making the profit and for the purpose of profit दोनों में फर्क है, और यहां पे उसको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। ऐसे ही सेंट पीटर्स educational सोसाइटी का केस लॉ, इसमें क्या हुआ कि अगर एक सेंट पीटर्स educational सोसाइटी है, वो क्या करता है, लोगों को एजुकेशन देता है in the field of the communication, एडवर्टाइजमेंट वगैरह, उससे रिलेटेड डिग्री डिप्लोमा देता है। क्या एडवर्टाइजमेंट कैसे होता है, कम्युनिकेशन कैसे होता है, उससे रिलेटेड कोर्सेज कराता है। तो क्या ये एजुकेशन में आएगा? आंसर इज यस, ये भी एजुकेशन में आएगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। एजुकेशन का मतलब ऐसा नहीं है कि भैया आप एजुकेशन मतलब ट्वेल्थ है या फिर बीकॉम है, बीएससी है, वही एजुकेशन में आएगा, ये सब भी तुम्हारे एजुकेशन में आ जाएगा। You got my point और नॉट? यस। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, वो क्वेश्चंस आप देख लोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। और अब अपन पढ़ते हैं topic number 15, that is accreted income. तो एक्रिएटेड इनकम जो टॉपिक है, जिसको Exit Tax भी बोला जाता है, एक बात बता दूं, एग्जाम में या तो क्वेश्चन आपको Trust टॉपिक से मिलने वाला है या इस पार्ट से मिलने वाला है, बट 101% मिलने वाला है। एट मार्क का या तो Trust टॉपिक से मिलेगा या सिक्स सेवन मार्क्स का आपको सिर्फ ये एक्रिएटेड इनकम वाला टॉपिक है जो कि नेक्स्ट ट्वेल्व मिनट्स में रिवाइज हो जाएगा, उससे आपको मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्रिएटेड इनकम या जिसको बोला जाता है Exit Tax. अब एक बात समझना, यहां Exit Tax के लिए एक सेक्शन हुआ करती है, दैट इज द 115 TD, और 115 टीडी सेक्शन ये बोलती है कि जो भी Trust है, चैरिटेबल या रिलीजियस Trust, जो कि ट्वेल्व डबल ए या ट्वेल्व ए बी में रजिस्टर्ड है या फिर कोई इंस्टीट्यूशन टेन ट्वेंटी थ्री सी में अप्रूव्ड है। एक बात बताइए, टेन ट्वेंटी थ्री सी में अप्रूव्ड कौन से होते हैं? वो लास्ट वाले, वो लास्ट वाले जो ऊपर वाले दो थे वो तो टेन ट्वेंटी थ्री सी में अप्रूव्ड या रजिस्टर्ड कराने की जरूरत ही नहीं थी, वो लास्ट वाले, ये वाले। देखो ऊपर जो गवर्नमेंट वाला था उसको तो रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं थी, ये छोटे छोटे थे इसको भी रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं, रजिस्ट्रेशन की जरूरत इसको है। तो या तो टेन ट्वेंटी थ्री सी वाले या फिर जो Trust है वो ट्वेल्व डबल ए वाले या ट्वेल्व ए बी वाले, नाउ ट्वेल्व ए बी में रजिस्टर्ड होता है। तो अगर ये रजिस्टर्ड है बेटा, तीन केसेस में इनको क्या करना पड़ेगा पता है? इनकी जो एक्रिएटेड इनकम होगी ना उस पर एमएमआर की रेट से टैक्स भरना पड़ेगा। एमएमआर का मतलब होता है, यहां पे एक चीज ध्यान रखना, इनकम टैक्स में यहां पे एमएमआर का मतलब होता है 34.944%, that is 30% is tax rate, 12% आपका surcharge and 4% health and education cess. यहां पे सर क्या वो 42 वाला नहीं लगेगा? आंसर इज नो। यहां पे एमएमआर आपका 42% वाला नहीं है। यहां एक ही जगह ऐसी है जहां इनकम टैक्स में जहां एमएमआर के बारे में बोला गया है, बट एमएमआर आपका 34.944% रहेगा। तो देखो इधर देखो, कोई भी Trust ऐसा है जो ट्वेल्व एबी में रजिस्टर्ड है या कोई इंस्टीट्यूशन टेन ट्वेंटी थ्री सी में रजिस्टर्ड है, ये टेन ट्वेंटी थ्री सी वाला जो अमेंडमेंट है वो इसी साल से हुआ है। तीन केसेस में उनको उसको क्या करना पड़ेगा पता है? उसकी जो भी एक्रिएटेड इनकम रहेगी वो एक्रिएटेड इनकम पे एमएमआर की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। सर कौन कौन से तीन केसेस? सबसे पहला, अगर उस Trust या इंस्टीट्यूशन का वो नॉन एलिजिबल रजिस्ट्रेशन के लिए नॉन एलिजिबल हो जाए, means I can say that conversion of trust या institution conversion into the non eligible form. Means कोई भी Trust है या इंस्टीट्यूशन जो कि ट्वेल्व एबी में रजिस्टर्ड था, टेन ट्वेंटी थ्री सी में अप्रूव था और वो कन्वर्जन हो जाए उसका नॉन एलिजिबल फॉर्म में। अब आप मुझे बोलोगे नॉन एलिजिबल फॉर्म में कन्वर्जन का मतलब क्या होता है? सबसे पहला तो अगर उसका रजिस्ट्रेशन था वो रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया जाए, या फिर उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं किया जाए लेकिन उस Trust ने क्या किया, अपने मॉडिफिकेशन में कुछ ऑल्ट्रेशन किया, मींस उसके ऑब्जेक्टिव में कुछ मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन किया और उस ईयर में उसने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया।
या फिर फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था लेकिन उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया, तो उस केस में माना जाएगा कि that is converted into non eligible form. तो सबसे पहला जो है वायलेशन क्या है कि अगर कोई Trust या इंस्टीट्यूशन है जो कि 12 एबी में या 1023 सी में रजिस्टर्ड था, उसका कन्वर्जन हो जाता है into the non eligible form. Non eligible form का मतलब होता है सबसे पहला केस उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, या उसने ऑब्जेक्टिव में मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन किया और उस ईयर में उसने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के अप्लाई नहीं किया, या फिर किया था बट उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया। दूसरा, अगर कोई भी Trust या इंस्टीट्यूशन है वो उसका किसी भी ऐसे Trust या इंस्टीट्यूशन के साथ में मर्जर हो गया जिसका ऑब्जेक्टिव सेम नहीं है या फिर वो रजिस्टर्ड नहीं है 1023 सी में, तो पहली चीज एक बात समझना, एक तो ऑब्जेक्टिव सेम होना चाहिए और आगे वाला रजिस्टर्ड होना चाहिए तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लो वो ऑब्जेक्टिव उसका अलग है या फिर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, यहां पे एक्रिएटेड इनकम पे टैक्स पे करना पड़ेगा। और तीसरा, अगर किसी Trust या इंस्टीट्यूशन का डिसोल्यूशन हो जाता है तो डिसोल्यूशन के केस में क्या होता है ना, जिस मंथ में डिसोल्यूशन हुआ उस मंथ के एंड से, जिस मंथ में डिसोल्यूशन हुआ उस मंथ के एंड से नेक्स्ट 12 मंथ के अंदर अंदर जितनी भी उसकी असेट होती है ना, वो किसी दूसरे रजिस्टर्ड Trust को जो कि 12 एबी में रजिस्टर्ड है या फिर 1023 सी में रजिस्टर्ड है, उसको ऐसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर देनी चाहिए। अगर डिस्ट्रीब्यूट नहीं की तो उस पर्टिकुलर केस में एक्रिएटेड इनकम पे उसको एमएमआर की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला, देखो तीन केसेस में Trust को एक्रिएटेड इनकम पे एमएमआर की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। सबसे पहला क्या, conversion into non eligible form. दूसरा, मर्जर हो जाता है किसी ऐसी एंटिटी के लिए जो कि रजिस्टर्ड नहीं है, उसका ऑब्जेक्टिव सेम नहीं है। तीसरा, अगर उसका डिसोल्यूशन हो जाता है और डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से 12 मंथ के अंदर अंदर किसी दूसरे रजिस्टर्ड Trust और इंस्टीट्यूशन को उन्होंने असेट नहीं डिस्ट्रीब्यूट की तो एक्रिएटेड इनकम पे एमएमआर की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन सर एक बात बताओ, ये एक्रिएटेड इनकम जो है वो कौन सी डेट को निकालोगे आप? तो एक्रिएटेड इनकम कौन सी डेट को निकालोगे, बड़ा ही सिंपल सा पॉइंट है। तो देखिए सबसे पहले अगर मान लो वो conversion into non eligible form होता है और रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है तो कैंसलेशन का डेट है वो आपका वैल्यूएशन डेट है। मींस एक्रिएटेड इनकम आपको वैल्यूएशन डेट को देखनी है और वैल्यूएशन डेट का मतलब स्पेसिफाइड डेट और स्पेसिफाइड डेट का मतलब कैंसलेशन के केस में कैंसलेशन का डेट, मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन के केस में मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन का डेट और मर्जर के केस में मर्जर का डेट और डिसोल्यूशन के केस में डिसोल्यूशन का डेट है वो वैल्यूएशन डेट है और वैल्यूएशन डेट को एक्रिएटेड इनकम कैलकुलेट होगी। लेकिन सर आप बार बार बोल रहे हैं accreted income, accreted income, accreted income का मतलब होता क्या है? तो एक्रिएटेड इनकम का मतलब होता है उस Trust की जितनी भी फेयर मार्केट असेट की टोटल असेट की फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए, aggregate fair market value of the total asset, मतलब जितनी भी उसकी टोटल असेट है उस टोटल असेट का एग्रीगेट फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए और उसमें से टोटल लाइबिलिटी जो Trust की है वो लेस कर दीजिए, जो भी बचेगा that is called accreted income. तो मैंने क्या बोला, देखो एक्रिएटेड इनकम के लिए Trust की बैलेंस शीट में जो वैल्यूएशन डेट पे जो बैलेंस शीट है उसमें जितनी भी असेट है वो सब असेट की फेयर मार्केट वैल्यू लीजिए और उसमें से जो भी Trust की लाइबिलिटीज है वो लेस कर दीजिए, जो भी बचेगा वो एक्रिएटेड इनकम और उस एक्रिएटेड इनकम में एमएमआर की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन एक चीज समझना, यहां एक्रिएटेड इनकम निकालते टाइम थ्री टाइप्स ऑफ असेट ऐसी है जिसको आपको कंसिडर नहीं करना है। मींस तीन असेट्स को आपको नहीं लेना है। पहला, अगर कोई असेट एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर्ड किया था, लॉजिकल है एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर्ड किया हुआ है तो उस पर्टिकुलर केस में तो यार एग्रीकल्चर इनकम तो ऐसे भी एग्जेम्प्ट हो जाती है Trust की, तो वो वाली असेट को नहीं लेना। दूसरा, जिस दिन Trust का क्रिएशन हुआ था और जिस दिन Trust का रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ 12 एबी में या 1023 सी में, वो इफेक्टिव होने से पहले जो असेट एक्वायर की थी, जैसे मान लो मेरा Trust है वो 15 इयर्स अगो स्टार्ट हुआ था, अभी तक रजिस्ट्रेशन कराया नहीं था, रजिस्ट्रेशन मान लो 2 इयर्स पहले ही कराया आपने 12 एबी में, तो यहां पे एक बात बताइए, पहले जो है पहले तो Trust ने टैक्स भरा था, तो उन उस पर्टिकुलर पीरियड में जो असेट एक्वायर की हुई है वो आपके एक्रिएटेड इनकम में नहीं आएगा। तो मैंने क्या बोला, सबसे पहला तो एग्रीकल्चर इनकम से असेट एक्वायर की है वो आपको नहीं लेना। दूसरा, अगर कोई असेट एक्वायर की है between from the date on which trust was created till the date before that that registration got effective, means registration effective हुआ उससे पहले अगर आपने जो असेट एक्वायर की है वो आपको नहीं लेना है। और तीसरा, अगर मान लो किसी Trust का डिसोल्यूशन हो जाता है तो डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से 12 मंथ के अंदर अंदर जो असेट किसी दूसरे Trust या इंस्टीट्यूशन को आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दी वो वाली असेट्स को आपको नहीं लेना, क्योंकि उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट नहीं की उन वाली असेट्स को लेना है जो आपने 12 मंथ में डिस्ट्रीब्यूट कर दी उसको आपको नहीं लेना। एक और चीज समझना, मैंने क्या बोला कि अगर Trust क्रिएट किया था और उसका रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ उस ईयर तक, जो भी रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ उससे पहले जो असेट एक्वायर की थी वो आपको नहीं लेनी। लेकिन मैंने आपको बताया ट्वेल्व डबल ट्वेल्व ए जो सेक्शन पढ़ाई थी मैंने आपको उसमें यह बताया था कि बहुत बार ऐसा होता है अगर मान लो पुराना असेसमेंट पेंडिंग है और उस ईयर में ऑब्जेक्टिव एक्टिविटी सेम थी तो असेसिंग ऑफिसर पुराने ईयर्स के लिए भी एग्जेम्पशन दे देता। अगर एग्जेम्पशन दी है तो उस पर्टिकुलर ईयर में भैया एग्जेम्पशन दी है अगर, तो उस ईयर में जो असेट एक्वायर की है वो असेट आपके एक्रिएटेड इनकम में आएगा। अब एक और चीज समझना, एक्रिएटेड इनकम के फेयर मार्केट वैल्यू पे अगर असेट पे ऑलरेडी टैक्स भर चुका है Trust, तो आगे जाके अगर वो असेट को Trust बेचता है तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आएगी, वही फेयर मार्केट वैल्यू। मैं जिस फेयर मार्केट वैल्यू को एक्रिएटेड इनकम में कंसिडर करते टाइम आपने कैलकुलेट किया था वही फेयर मार्केट वैल्यू फिर उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगी। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर एक बात बताओ, किसी Trust को हो सकता है इस बार इनकम टैक्स नहीं आ रहा था, बट उसने अगर ये कैंसिलेशन वगैरह हुआ तो उसकी रूह कांप जाएगी, क्योंकि एक्रिएटेड इनकम जितनी असेट की टोटल है ना उसमें आपको एमएमआर की रेट से टैक्स भरना है, तो क्या ये भरना पड़ेगा? आंसर इज यस, ये आपको भरना पड़ेगा। लेकिन सर ये टैक्स कब तक भरना पड़ेगा? तो यहां पे टाइम लिमिट होता है फोर्टीन डेज का। लेकिन 14 डेज कहां से काउंट होगा? अगर आपने अपील और रिवीजन पढ़ा हुआ है ना तो आपको इजीली यहां पे समझ में आ जाएगा दो मिनट के अंदर अंदर। तो देखो, सबसे पहला, अगर Trust का कन्वर्जन हो जाता है into the non eligible form, तो नॉन एलिजिबल फॉर्म में अगर कन्वर्जन हो जाता है मतलब रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया। तो देखो, Trust का अगर रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो Trust के पास ऑप्शन है कि Trust कैंसिलेशन रजिस्ट्रेशन के सामने आईटेट में अपील कर सकता है, क्योंकि कमिश्नर कैंसिल करता है सीधा आईटेट में अपील कर सकता है। और आईटेट में अपील करने का टाइम लिमिट होता है सिक्सटी डेज, पता है। अगर वो सिक्सटी डेज हो गया और अपील किया ही नहीं, तो जैसे ही सिक्सटी डेज कंप्लीट हो गया वहां से फोर्टीन डेज के अंदर अंदर Trust को एक्रिएटेड इनकम पे टैक्स पे करना पड़ेगा। दूसरा, अगर Trust ने मान लो अपील कर दिया आईटेट में और आईटेट में अपील कर दिया और उसके बाद में आगे जाके ये ऑर्डर आया कंफर्मेशन का कि रजिस्ट्रेशन कैंसिल होना चाहिए, तो कंफर्मेशन का जब ऑर्डर रिसीव हुआ ना, वहां से फोर्टीन डेज के अंदर अंदर एक्रिएटेड इनकम पे टैक्स पे करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। अब एक और चीज समझना, अगर मान लो Trust ने मॉडिफिकेशन ऑल्ट्रेशन किया है और उस प्रीवियस ईयर में फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया, तो उस प्रीवियस ईयर में अगर फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया तो जैसे ही वो प्रीवियस ईयर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद 14 डेज के अंदर अंदर उसको टैक्स भरना पड़ेगा। लेकिन अगर उसने फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया बट उसका क्या हुआ, रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया, तो रिजेक्ट हो गया तो रिजेक्शन के अगेंस्ट में आप आईटेट में जा सकते थे। आईटेट में जाने का टाइम 60 डेज होता है, वो 60 डेज कंप्लीट हो गया, आप आईटेट में नहीं गए तो उस पर्टिकुलर केस में 60 डेज के बाद में 14 डेज के अंदर अंदर आपको गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा, Exit Tax. उसके बाद में अगर मान लो आप आईटेट में चले गए तो उसके बाद में अगर कंफर्मेशन का ऑर्डर आया कि नहीं नहीं आपका तो रिजेक्शन सही है, तो रिजेक्शन का कंफर्मेशन का ऑर्डर जब रिसीव हुआ उससे आपको 14 डेज के अंदर अंदर वो टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर मान लो किसी नॉन एलिजिबल Trust के साथ में मर्जर हो जाता है तो मर्जर की डेट से 14 डेज के अंदर अंदर वो गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा। और तीसरा, अगर डिसोल्यूशन के मंथ के एंड से 12 मंथ के अंदर अंदर अगर आपने असेट है वो दूसरे किसी रजिस्टर्ड Trust और इंस्टीट्यूशन को डिस्ट्रीब्यूट नहीं की, तो जैसे ही 12 मंथ कंप्लीट हो जाता है उसके बाद के 14 डेज के अंदर अंदर आपको गवर्नमेंट को वो टैक्स पे करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, 14 डेज में अगर ये एक्रिएटेड इनकम पे टैक्स गवर्नमेंट को पे नहीं करता है Trust, तो 15 डेज से आपको 1% पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ की रेट से इंटरेस्ट लग जाएगा, as well as assessee in default माने जाओगे। क्या माने जाओगे? Assessee in default. अब एक और चीज समझना, मैं आपको बोल रहा हूं कि Trust को एक्रिएटेड इनकम पे टैक्स पे करना है, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग और एग्जाम में आता है। अब एक बात बताओ, एक्रिएटेड इनकम का मतलब क्या करना है कि आपको असेट लेनी है और ऑल असेट का fair market value minus liabilities आपको लेस करना है। लेकिन सर फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो आप एक काम करिए, सबसे पहले उस Trust की बैलेंस शीट ले लीजिए वैल्यूएशन डेट को, और बैलेंस शीट लीजिए और उसकी फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालनी है, तो फेयर मार्केट वैल्यू में रूल नंबर 17 सीबी करके दे रखा है, और 17 सीबी रूल ये बोलता है कि सबसे पहले आप एक काम करिए, असेट साइड में जाइए और असेट साइड में आपको ऑल असेट का फेयर मार्केट वैल्यू लेना है, लेकिन आपको दो असेट को छोड़ देना है। पहला तो अगर कोई टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स है तो वो तुम्हारा असेट नहीं है, बड़ा लॉजिकल है। टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स है, ये कोई असेट नहीं है, तो टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को आप छोड़ दीजिए। बट अगर मान लो इनकम टैक्स रिफंड बनता है तो वो रिफंड तुम्हारा असेट बनेगा। दूसरा, अगर मान लो आपका अनअमोर्टाइज अमाउंट है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का, तो unamortised amount of deferred revenue expenditure वो असेट नहीं है, उसको नहीं लेना। तो देखो आपने क्या किया, Trust की बैलेंस शीट ली, असेट साइड में गए, ऑल असेट लेनी है, सबकी फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालनी है अभी बताऊंगा, बट दो असेट चीजें असेट नहीं है, एक तो टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को छोड़ दीजिए और दूसरा unamortised amount of the deferred revenue expenditure उसको छोड़ दीजिए। लेकिन सर असेट का फेयर मार्केट वैल्यू निकालना कैसा है, तो असेट को फेयर मार्केट वैल्यू निकालने के लिए अब आप असेट की फेयर मार्केट वैल्यू निकालने जा रहे हैं, तो असेट साइड लिया आपने और असेट की फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले अगर मान लो Trust के पास में किसी कंपनी के कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है, कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी का मतलब होता है listed share and security. Example के लिए मान लो तिरुपति बालाजी Trust है, उन्होंने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन में इन्वेस्ट कर रखा है, या फिर उन्होंने बीपीसीएल में इन्वेस्ट कर रखा है, या फिर उन्होंने भेल करके जो कंपनी है उसमें इन्वेस्ट कर रखा है, गवर्नमेंट कंपनीज में इन्वेस्टमेंट हो सकता है। तो अगर मान लो Trust के पास में किसी कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है तो उसका आपको क्या करना है, एवरेज लेना है लोएस्ट एंड हाईएस्ट प्राइस का वैल्यूएशन डेट का। वैल्यूएशन डेट का मतलब जिस दिन एक्रिएटेड इनकम आप निकाल रहे हो, कैंसिलेशन के केस में कैंसिलेशन का डेट, मॉडिफिकेशन के केस में मॉडिफिकेशन, मर्जर के केस में मर्जर और डिसोल्यूशन के केस में डिसोल्यूशन, उस डेट का आपको एवरेज लेना है हाईएस्ट और लोएस्ट प्राइस का उस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर का। लेकिन मान लो उस दिन ट्रेडिंग ही नहीं हुआ था, तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हाईएस्ट और लोएस्ट कितना था उसका एवरेज ले लीजिए। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हाईएस्ट और लोएस्ट कितना था उसका आप एवरेज ले लीजिए। अब एक बात समझना, पॉइंट नंबर टू को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। Point number two is related to अगर Trust के पास किसी कंपनी के अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है तो इक्विटी शेयर की वैल्यू कैसे निकालते हैं, वो इंट्रिंसिक वैल्यू बेसिस पे निकालते हैं, उसको अपन बाद में समझते हैं। पहले अपन पढ़ेंगे point number third. Point number third ये बोलता है कि अगर मान लो किसी Trust के पास किसी के अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है, इक्विटी शेयर को छोड़ के कोई अनकोटेड डिबेंचर है, अनकोटेड प्रेफरेंस शेयर है, अनकोटेड मान लो बॉन्ड्स है, तो उसका क्या होगा? तो उसके केस में ये लोग बोलते हैं कि आप एक काम करिए, उसकी एफएमवी एनआरवी ले लीजिए। कहां से लेनी है वैल्यूएशन डेट को, on the basis of valuation report from the merchant banker और अकाउंटेंट। अकाउंटेंट का मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट या मर्चेंट बैंकर क्या करेगा, उसकी fair market value NRV FMV NRV निकाल के देगा और वो एफएमवी एनआरवी ले लीजिए। अब Trust के पास में कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में आपको क्या करना है, उसकी एसडीवी लेनी है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू या फिर FMV NRV whichever is higher. तो एफएमवी एनआरवी एक ही बात है, तो आप मैं एफएमवी बोलूंगा बार बार, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या बोला कि यहां पे unquoted share and security other than equity share, उसकी आप एफएमवी ले लीजिए करके। उसके बाद में इमूवेबल प्रॉपर्टी का एसडीवी या एफएमवी व्हिचएवर इज हायर है वो आप ले लीजिए करके, ठीक है। उसके बाद में point number five that is the business undertaking. Business undertaking के लिए आप A plus B minus L लीजिए, ये क्या होता है मैं बताऊंगा। बाकी जितनी भी असेट बची ना उसकी सबकी आप एफएमवी लेना है। बाकी जितनी भी असेट है जैसे डेटर्स वगैरह है, स्टॉक वगैरह है, उसकी सबकी आपको क्या लेनी है, एफएमवी है वो एफएमवी लेनी है। लेकिन एक बात समझना, अगर Trust के पास में किसी कंपनी के इक्विटी शेयर है जो कि अनलिस्टेड कंपनी है, एग्जाम्पल के लिए मान लो तिरुपति बालाजी Trust है और तिरुपति बालाजी Trust के पास एयर इंडिया के शेयर है और एयर इंडिया पहले गवर्नमेंट कंपनी थी, तो एयर इंडिया गवर्नमेंट कंपनी तो एयर इंडिया के शेयर हो सकते हैं। अब एयर इंडिया लिस्टेड तो थी नहीं, प्राइवेट कंपनी थी, अनकोटेड इक्विटी शेयर थे, तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी है, तो उसकी वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू बेसिस पे निकालते हैं। कैसे इंट्रिंसिक वैल्यू बेसिस पे निकालेंगे, यहां पे एक फॉर्मूला होता है that is the A plus B minus L divide by P और मल्टीप्लाई बाय पीवी। अब यहां पे A plus B minus L divide by P multiply by PV, ये क्या है? ए का मतलब होता है, आप एक काम करिए एयर इंडिया की बैलेंस शीट लीजिए अब, क्योंकि एयर इंडिया के इक्विटी शेयर है, मान लो एयर इंडिया के टोटल इक्विटी शेयर में से थर्टी परसेंट इक्विटी शेयर है वो मान लो Trust के पास है, तो वो थर्टी परसेंट इक्विटी शेयर की वैल्यू कैसे आएगी? तो आप एक काम करिए एयर इंडिया की बैलेंस शीट लीजिए और एयर इंडिया की बैलेंस शीट में जो भी असेट साइड में है ना, उस असेट्स की आपको क्या लेनी है, book value of all asset. But भैया आपको जो बी पॉइंट में कवर्ड है उसको छोड़ के, और बी पॉइंट में कौन कौन सी असेट कवर्ड है, share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art, bullion and immovable property. ये जो मैं आपको दस ग्यारह असेट अदर सोर्सेज में पढ़ाई थी, उन असेट्स को आप छोड़ दीजिए, बाकी सब असेट्स की आप बुक वैल्यू ले लीजिए। और बेटा टीडीएस, टीसीएस, एडवांस टैक्स है या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, वो असेट में नहीं आएगा। अब आप बोलोगे कि सर एक बात बताइए, ये जो बोल रहे हो share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art, bullion, immovable property, इसका क्या लेंगे? तो इसके लिए आपको फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है। और फेयर मार्केट वैल्यू कैसे, इस रूल के हिसाब से, जो ये रूल में अपन पढ़ रहे हैं फेयर मार्केट वैल्यू करके, ठीक है, उसके हिसाब से फेयर मार्केट वैल्यू आपको लेनी है अदर असेट की। लाइबिलिटीज है वो लाइबिलिटीज आपको बुक वैल्यू पे लेनी है, लेकिन लाइबिलिटीज में आपकी जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो आपकी लाइबिलिटी नहीं है। उसके बाद में आपका जो भी set apart amount for the dividend, dividend के लिए प्रेफरेंस शेयर या इक्विटी शेयर के लिए अगर डिविडेंड आपने रखा है वो डिविडेंड आपका लाइबिलिटी नहीं है। उसके बाद रिजर्व एंड सरप्लस लाइबिलिटी नहीं है, प्रोविजन फॉर टैक्स लाइबिलिटी नहीं है। लेकिन एक चीज समझना, अगर एक्चुअल में कोई टैक्स पेबल आता है, एक्चुअल में टैक्स डिमांड है, वो तुम्हारी लाइबिलिटी बन जाएगी। उसके बाद में आपका अनसर्टेन लाइबिलिटी से रिलेटेड कोई भी प्रोविजन है या कंटीजेंट लाइबिलिटी से रिलेटेड कोई भी प्रोविजन है, वो लाइबिलिटी में नहीं आएगा। अब एक बात समझना, आपने क्या किया, एयर इंडिया की जो भी असेट साइड में बुक्स बुक्स जो भी बुक्स के हिसाब से बुक वैल्यू ले ली असेट को, दस ग्यारह असेट, दस जो असेट है उसकी आपने क्या ले ली, फेयर मार्केट वैल्यू ले ली, और उसके बाद में लाइबिलिटीज आपने बुक वैल्यू से लेस कर दी, डिवाइड बाय कर दीजिए टोटल कितनी पेड अप कैपिटल है एयर इंडिया की, और मल्टीप्लाई बाय Trust के पास कितने पेड अप शेयर है, Trust के पास कितना पेड अप शेयर है, जैसे 30% है तो मल्टीप्लाई बाय 30% Trust के पास में जो शेयर है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू आपको मिल जाएगी। अब एक बात समझना, ये तो Trust की असेट्स की फेयर मार्केट वैल्यू हुई, लेकिन Trust के पास में जो लाइबिलिटीज है उसको क्या करेंगे, तो लाइबिलिटीज को बेटा आपको लेस करना है बुक वैल्यू पे। लाइबिलिटीज को Trust को लेना है वो बुक वैल्यू पे लेना है, लाइबिलिटीज है वो बुक वैल्यू पे लोगे। लेकिन एक चीज समझना, जो भी कैपिटल फंड है या कॉर्पस फंड जिसको आप बोलते हो वो तुम्हारा लाइबिलिटी नहीं है। रिजर्व एंड सरप्लस किसी भी नाम से जाला जा, जाना जाए वो लाइबिलिटी नहीं है। आपका कंटीजेंट लाइबिलिटी लाइबिलिटी नहीं है। उसके बाद आपका अनसर्टेन लाइबिलिटी है वो लाइबिलिटी नहीं है, और प्रोविजन फॉर टैक्स है वो भी लाइबिलिटी नहीं है। ये तुम्हारे लाइबिलिटीज में नहीं आएगा, बाकी लाइबिलिटीज को बुक वैल्यू पे लेना है। लेकिन एक चीज समझना, जब आप ये असेट्स की सबकी फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है और लाइबिलिटीज को बुक वैल्यू पे आपको लेस करना है, जो भी बचेगा that is called your accreted income. लेकिन आपको तीन असेट नहीं लेनी थी, कौन सी, एक तो एग्रीकल्चर इनकम से एक्वायर की थी वो वाली, और दूसरा मैंने आपको क्या बताया था कि भैया वो तुम्हारा क्रिएशंस की डेट से लेके और जब रजिस्ट्रेशन इफेक्ट हुआ उससे पहले एक्वायर की थी, या फिर डिसोल्यूशन की डेट मंथ के एंड से 12 मंथ के अंदर अंदर जो डिस्ट्रीब्यूट किया वो वाली असेट आपको नहीं लेनी है। अब इसमें एक चीज समझना, अगर वो असेट नहीं आ रही है तो उससे रिलेटेड अगर कोई लाइबिलिटी है वो लाइबिलिटी भी फिर आपकी नहीं आएगी in calculating the accreted income. आपका आज का टारगेट क्या रहेगा, फटाफट मैंने Trust पढ़ाया है, फटाफट बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं कंपाइलर में, वो आप कर लीजिए। और उसके साथ साथ में आप है ना एक क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17, ये जो तीन क्वेश्चन है ना ये सिर्फ किससे रिलेटेड है, आपके इस accreted income exit tax topic से रिलेटेड है। ये तो पक्का ही पक्का करना, बिकॉज एग्जाम में आने वाला है 6 टू 7 मार्क्स का क्वेश्चन। एक चीज ध्यान रखना, अगर आपके पास नया कंपाइलर है तो आप क्वेश्चन नंबर 1 को स्किप कर देना। क्वेश्चन नंबर 1 में थोड़ा फैक्चुअली इनकरेक्ट है करके, ठीक है, तो आप क्वेश्चन नंबर 1 है उसको इग्नोर कर दीजिएगा, बाकी जितने भी क्वेश्चन है कंपाइलर के आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है करके, ठीक है। चलिए, तो आज अपन ने बहुत सारे टॉपिक है वो रिवाइज किए। आई थिंक अपन ने 4-5 टॉपिक है जो आज अपन ने रिवाइज किए और बहुत अच्छे लेवल से रिवाइज किए, बहुत अच्छे से मैंने आपको रिवाइज कराया। So guys thanks a lot इतना सुनने के लिए। पता नहीं मेरी आवाज़ मधुर है या नहीं है करके, ठीक है, पता नहीं कर्कश जैसी आवाज़ तो नहीं है, बट मेरे को लगता है कि लाइक वो बोलती थी तो तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी है करके, ठीक है, तो शायद अच्छी ही रहेगी ऐसा मैं मान लेता हूँ, और मेरी आवाज़ शायद अच्छी है, ठीक है, आपको अच्छा लग रहा होगा। बाकी मैं तो बस वही बोलूँगा, कि लाइक पढ़ना तो पड़ेगा, तो पढ़ते रहिए करके और खुश रह के पढ़िए। और इस बार मैं ना मई टाइम के लिए, मई 2023 के लिए मैं इंडिया टूर कर रहा हूँ, जिसमें मैं इंडिया की एट सिटीज़ है वहां पे जाके फाइनल का एक एक दिन का लेक्चर लेने वाला हूं। और उसमें रिवीजन लेक्चर तो आप यूट्यूब पे देख ही रहे हो, मैं सिर्फ क्वेश्चन कराने वाला हूं, सुपर थर्टी बेस्ट सुपर थर्टी क्वेश्चन बना रहा हूं और वो क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं। सर कौन कौन सी सिटीज में आने वाले हो तो मैं बता दूं, I will start from the Delhi, Jaipur, Indore, Hyderabad, Pune, Mumbai, Ahmedabad करके, ठीक है। उसके बाद में अरे हाँ एट सिटीज हो गई क्या, तो एट सिटी कोलकाता, वहां पे मैं आने वाला हूँ CA FINAL के लिए। तो भैया आपको मिलने वाला हूँ। तो आप अगर उस सिटीज में हो और आप अगर आप एक चीज समझना, रिवीजन लेक्चर पूरे देख लेना और उसके बाद ही वो लेक्चर के लिए आना। उस दिन सिर्फ अपन क्वेश्चन करेंगे, उस दिन सिर्फ अपन क्वेश्चन करेंगे और वो क्वेश्चन आपके एक ही दिन में आठ घंटे के सेशन में मैं सुपर थर्टी क्वेश्चन है वो आपके साथ में डिस्कस कर लूंगा, जिससे आपको पता चलेगा आपकी प्रिपरेशन कितनी स्ट्रॉन्ग तरीके से हुई है और कैसे हुई है करके, ठीक है। बाकी चीज है ना, बहुत बार लाइक मेरे को ऐसा लगता है कि लाइफ में ना बहुत बार अपन सोचते तो बहुत कुछ है यार, अपन बनना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन यार अपने को है ना बहुत बार मैंने ना एक एक मेरे को ऐसे, ऐसे लोग भी पसंद नहीं है, मेरे को बताना नहीं चाहिए, बट दो दिन पहले क्या हुआ, एक बच्चा है सीए बना है, साल डेढ़ साल हो गया, बोलता है लाइफ में मुझे कुछ पता ही नहीं चल रहा है क्या करना है कैसे करना है। और फिर वो उसने चालू किया, अरे उसमें तो कोई टैलेंट ही नहीं है, वो कैसे ऐसे आगे बढ़ गया करके, ठीक है। उसके पास वो किसी का बात कर रहा था, उसके पास वन लाख फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर हो गए यूट्यूब पे, उसमें कोई टैलेंट तो है नहीं, मतलब क्या करना है तुझे यार, तेरे में है क्या। मतलब बहुत बार ऐसा होता है, I really don't like that type of people and आपको ऐसा नहीं बनना है। जब भी कोई भी पर्सन आगे जाता है जस्ट प्रेज दैट करके, ठीक है, उसमें कुछ ना कुछ ऐसा होगा, अपन भी चाहते हैं ना बहुत बार करके, ठीक है। और लाइक क्या यार अपन कुछ ऐसा ढंग का करे, कुछ अच्छा करे, कुछ नया करे। अपन जैसे ही सीए कंप्लीट करते हैं उसके बाद कुछ ऐसा अलग करे। और मैं बताऊं ना, आजकल तो लोग जो है ना गजब ही अलग कर रहे हैं करके, और गजब ही अलग कर रहे हैं। सीए बनने के बाद मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को देख रहा हूँ ऑन द Social Media और किसी भी अलग अलग फील्ड में अलग अलग काम कर रहे हैं, बहुत मजा आता है उनको देख के करके, ठीक है। They are earning also good. और ऐसे बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स हैं जो लास्ट के तीन चार पाँच साल में जो सीए बने, उन्होंने Social Media पे लाइक बहुत सारे जैसे वीडियोस बनाते हैं। मैं आपको एग्जांपल के लिए बता दूं, जैसे नेहा है बहुत बढ़िया कर रही है, शुभम केसवानी हमारा स्टूडेंट था, he is doing very good in the teaching. उसके बाद में कुशल लोढ़ा है करके, he is doing very good. उसके बाद में अजफर है, वो बहुत अच्छा कर रही है on the YouTube and all, and बहुत सारे लोग वीडियो वगैरह बना रहे। तो मैं बताऊँ लाइफ में बहुत सारे, और बहुत बार आपको लगे अरे ये तो क्या, ये तो हम भी, ऐसा नहीं होता है। जब आप करने जाओगे ना तब आपको पता चलेगा कि कितना यहाँ पे है ना पसीना आ जाता है, बिकॉज बोलना बहुत ईजी रहता है, बोलना बहुत ईजी रहता है लोगों के लिए, बट जब भैया करते हैं तब पता चलता है। और मैं बोलता हूँ ना, अगर जो चाहता है ना दिल से, जिसका दिल में है कि नहीं यार अपने को कुछ ढंग का करना है सीए बनने के बाद, तो हो जाता है। एक और चीज़ है कि हो जाता है।
मेरे जैसा बंदा अगर यहाँ पे आके आपको इतना बोल रहा है, सुना रहा है करके, ठीक है, तो मैं बोलता हूँ इस दुनिया में कुछ भी चीज़ इम्पॉसिबल तो नहीं है। बस यही है आपका डेडिकेशन लेवल, आप अपना हंड्रेड परसेंट कैसे दे रहे हो, कितना दे रहे हो, आप कितने सीरियस हो उस चीज़ को लेके, आपकी चाहत कितनी बड़ी है, और उसके साथ साथ आप कर्म कितना अच्छे से कर रहे हो। बिकॉज गीता में बोला हुआ है कि आपके हाथ में क्या है, आपके हाथ में कर्म। कल मैंने कहीं पे सुना करके, ठीक है, कि आप दिमाग में उसी को लेके सोचो जो आपके हाथ में है, बट ऑब्वियसली आपके हाथ में है चीजें। अगर आप कुछ ऐसी चीजें बनना चाहते हो तो आपके हाथ में वो चीजें हैं। आप क्या कर सकते हो, कर्म कर सकते हो। सिर्फ ऐसा कोई डिजायर ऐसा सोचने से होने वाला नहीं है, सोचने के साथ साथ में आपको करना भी पड़ेगा। बिकॉज इंसान जैसा सोचता है वैसा करता है, और जैसा करता है वैसा बन जाता है। और एक ही तो लाइफ मिली है, जी लो बहुत अच्छे से, फटाफट कंप्लीट करो सीए, और उसके बाद में लाइफ सच में बहुत अच्छी है। तो अपन मिलने वाले हैं जो मैं मुंबई के बाहर, जो इंडिया में आ रहा हूँ इंडिया टूर के लिए, तो अगर आप उस सिटी में हो तो अपन पक्का मिलेंगे। भले आप लेक्चर में मत आओ, आप शाम को घंटा भर घूमने आ जाना, अपन ऐसे ही मिल लेंगे शाम को घंटा भर करके, ठीक है। और लेक्चर में अगर आप ट्राई करना, अगर आप लेक्चर में आ सकते हो तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे। Thanks a lot people, that's enough for today from my side. See you in the next lecture. Thank you.